पाएंगे और संजोग रख पाएंगे इस से हम लोगों ने इस कारेक्णम कायों जन किया था और आज हुमारे पीछ में मेरा व्यक्रान शुरू करूं उसके कजिर एक दो छुटी बाते हैं घुमिता के रूप में आपके सामें रखने काईगा इसको बंद कर देए जरूरत कर देए इसकी जरूरत परोटी आप अच्छे से बात समझ काईगे सामझ रूप से दो शब्ड होते हैं जिनको हम अबसर अपने व्यवहार में उप्योग करते हैं एक संस्कृति दूसरा सब्धिता हम जो यह संस्कृति और सब्धिता की बात करते हैं तो कई वार हमें खुद भी इसवस्वश्ट नहीं होता है कि हम कहना क्या चाहते हैं संस्कृति और सभ्धिता दोनों की एक महीं है अगर एक होते तो दो शक्षों की जरूरत नहीं कोदे सभ्धिता कुछ अलग चीज है, संस्कृति कुछ अलग चीज है सभ्धिता और संस्कृति का अंतर अगर हमें मालूज है तो भारत हमें बहुत अच्छे से समझने आएगा और अगर सब्धिता संस्कृती का अंतर नहीं मालें तो भारत को समझने में तकलिफ होगे और भारत समझ में नहीं आता कि अगर मेरे साथ मर्च पर मैं कोई ऐसी मधिला के चित प्रस्तुत करूँ जिसकी साड़ी देखकर आप बता सकतें कि यह मर्च पहां की है तो आपको यह उधारन बहुत अच्छे से समझने आएगा मान भीजे थोड़ी देख के लिए कलपना करिए कि यहाँ पर कोई मराठी मर्च परेगी तो उसकी साड़ी का बांधने का जो स्टाइल है वो आप समझते हैं किस तरे का इसी मध्श पर एक बांगला महिला है बंगाल की महिला है आप उसकी साड़ी देखकर अंदादा लगा सकते हैं कि उसके बांधने का तरीका क्या है किसी मंच पर कोई आसावी की महिला है उसकी साड़ी बांधने का स्टाइल आपको बता चल जाएगा कि यह आसावी क्य怖़ अवा कि साड़ी का जो बांधने का तरीका है वह आपको बता देगा कि यह पंझाब की है गुजराट की कोई ap mतलब यह है नेगी कहने का बहरत के लिए किसी भी राज्ज Podeर की महिला की साड़ी बांधने का तरीका देखकर आप बता सकते हैं कि ये किस राजी की है, तो ये जो साड़ी बांधने का अलग अलग तरीका है, पंजाब का एक तरीका है, गुजरात का एक तरीका है, महराश्य का एक तरीका है, बंग्दान का दूसरा है, आसाम का तीसरा है, साड़ी बांधने का जो तरीका है, ये संस्क्री ही ह और साडी जो है, वो सबर्छ साडी बांढने के जो अलग-अलग तरीके हैं वंगाल का एक मैंने आप से का महराश्प का एक, अस्लाब का एक, पंजाद का एक, मुजराज का एक जो सभी में कौमन ही है, वो नहीं है, वो सबर्छ का है कि कौर उधारंग देता हूं तो और जिंदी समुश्य आएगा है। अगर यहां मंच पर कोई पुरुष खड़ा है और उसमें मारवारी पगड़ी बांदी हुई तो आप देख के बता देंगे कि यह मारवार का है। उसी के परोस में एक और कोई भाई खड़ा है जिसने मेवारी पगड़ी बांदी हुई है। तो आप पगड़ी बेथ कर बता देंगे कि वह मेवार का है। इसी तरह से अगर कोई कीसरा भाई खड़ा हुआ है और मान लीजे उसमें काट्यावारी पगड़ी बांदी हुई है। तुरंत आप देख के बता देंगे यह काट्यावारी है। तो यह जो पगड़ी बांदने के अलग-अलग तरीके में यह संस्कृती है। बगड़ी जो है वो सभृता है। ठीक है। तो सभृता जो होती है वो संस्कृती से थोड़ी उंची होती है। ऐसा कह सकते है। तो कि सभृता जो है वो संस्कृती को धारेख करती है। सभृता कॉमन है। वो सभी में है। शंस्कृति इस्थानिय है अलग अगरों इसको अगर हम परिभाषित करें तो ऐसे परिभाषा इसकी बनेगी सभिता एक जैसी होती है पूरे राष्टियु की, वो अंतर नहीं करती है संस्कृति राष्टों के अंदर छेत्र के हिसाब से अलग अलग होती है एक और उदाएंगे तो आगर यहां कुछ हम संजीत का कारिक्रम आयुजित करें मारवाड़ी है या मेवाड़ी है यह लिगल है रागिस्तान थोड़ी दिन के बाद वो धुर्ट बदल दे और आप कहना ही यह तो आसम्या है क्योंकि विभू की आप इसके हैं फिर थोड़ी देख के बाद वो धुर्ट बदल दे तो आप कहीं यह को करना रहे तो यह जो अलग-अलग यह तेकी हो सकता है लेकिन अलग-अलग फिर्टों के हिसाब से उसकी धुने बदल सकते हैं एक ही दिन्थ हिंदुस्तान में अलग-अलग इस्थानों पर अलग-अलग करिके से गाया जा सकता है और एक उधाराई के लिए। समझने के लिए। अगर मालीं जेह इहां भोजन की विवस्था है। थोड़ी देल के यह तलग-पना कर проблема आप में पूरी खाई है या परटह खाया है। यह रोती खाई है, यह कंदूरी रोती खाई है। यह रूमाली रोती खाई है या हाथ की बनाई होई, रोटी खाई, यह सब रोटियों को खाते ही आप पेंचान लेगे कि यह किस शेत्र के आदमी की बनाई की है, या मिठाई है, मिठाई देखते ही खाते ही आप पेंचान लेगे कि यह तो लगता जूदपुर वाले किसे न बनाई है, हो सकता है मिठाई जोदपुरी, नाथपुरी ये तो सब संस्कृति हो गए और वो जो जलेवी है, वो कौमन, वो सब दिता है, वो पूरे देश में उत्तर से दक्षिन तक जलेवी मिलती है, पूरे देश में उत्तर से दक्षिन तक रोगी मिलती है, रोगी बनाने के तरीके अगलग होते है, ज इजन के घिसाब से, इलाके के घिसाब से इक सकती है, एक छेत्र की संस्कृति है, दूसरे छेत्र की दूसरी की सकती है, और एक उधायदू, मार भी ये कोई राजिस्तानी परिवार है, आप उसमें प्रवेश करते हैं, तो कहगा, पधारो साथ, आओ, स्वागता आपका आओ, शब्दों को तुरण पहचाम के आप कहींगे, यार ये तो राजिस्तानी परिवार है, ठीक है, और आप जब जाएंगे, तो खिर कुछ बोलेगा, फिर से आना, पधारो, फिर से आना, ऐसा हुद्गो लेगा, तो शब्दों के बोले मात्र से अंलासा लग जाता है, के आप ये परिवार राजिस्तान का है, ठीक किसी तरह से शब्दों मात्र से बोलें से पता चिल जाएगा, ये कंडन परिवार है, ये तिल्गु परिवार है, ये कमिल परिवार है, तो ये जो अलग shouldो का उछारण है, ये संस्क्रदी है, लेकिन अभिवादन जो है वो पर स्वाधत करना।य है। वो पूरे भारत में अग्तर सदफ्क्रण पूरब सिपर्शन रही है। लेकिन स्वाधत करने के तुरुर। तिस संस्क्रृत के हिस्सा है। कि इन सांति को Kisitahahasamdhati पॉर। खेत्ह के खिएक जीस है. आप इसो फोड़ी देव के लिए ऐसा सूचके की कोशोश करें, कि सबिता पहले है या सब्सक्रेद आसे कि मुर्पी पहले है कि अमके ऑगो कोई प्रश्टी. तो चित्ष्चित रूप से उधारणब एक आपके समझ में आएगा जर्जारऑ आप एक पनी चले जाती है दो अ़र्शान स्भीता किसी फिए होती है और वह संकृती उसके सराव चलिए जाती है, ये है महित्व की बाद, तो भारत की सब्धिता एक है, और भारत की संस्कृतियां इस्थानिय इस तरफ़ अनेकता में एकता ही, जो बार बार आप सुनते हैं, इसका मतलब यही है, कि बिविंद तरह की संस्कृतियों के बीच में सब्धिता एक ही है, अनेकत तो यूनिटी वाला जो टर्म है वो सिविलाइजेशन है, सभिता है और डाइवरसिटी जो है वो सभिता है और एक उदारंजेटा और आसान को समझे के लिए आप अगर हिदूस्थान के गाव में जाएंगे, गाव में, तो आँग आप देखेंगे कि कोई किसान है वो हल चला रहा है अगर आप उसका ध्यान से देखने लगें तो हर छिप्र के हल अलग- solamente के दिखाई जिएगा राजिस्तान के किसाद जो हल चलाते हैं वहां के मिट्टी में पानी बहुत कम है नमी बहुत कम है तो हल की बनावत एक खास तरह की है और वही आप केरल में चले जाएंगे तो वहां के मिट्टी में नमी बहुत जादा है तो हल एक खास तरह की बनावत का है हल दोनुजगे है लेकिन बनावर उसकी अलग रहिए जहांपर विट्टी में नर्वी जादा होती है पादी पानी जादा होता है वहाँ अलग्या जादा गेहराई तक नीचे जाना शाहिए इसलिए हलग का जो फन होता है भो लंगा होता है लेकिन जहां के मित्ती पे पानी बहुत कम होता है, सूची मित्ती होती है, वहां गहराई पर जाने की ज़रूरत नहीं होती, इसलिए हमीका फल छोटा होता है, यह संस्कृती है, लेकिन हल दोनों जो यह कॉमन हैं, उस सपनिता है, इसी तरीके से मूं की दाल, एक कल बना करें मूं की दाल की बाफ करें, मूं की दाल सपनिता है, लेकिन मूं की दाल से बनने वाले विवहन सरह के जो ग्यांगर है, वो सब संस्कृती है, कोई मूं की दाल का हलवा बनाएगा, कोई मूं की दाल को घरब करके उबाल के खाएगा, तो कोई मूं की दाल को खचोरी में डाल तो कोई कुछ करीगा, यह जो विभिन्द पत्तियां है, मुम की दाल को खाने की यह सब संस्कृति में वधारिद करती है, विभिन्द तरह की संस्कृतियों के बीच में एक ही सब्धिता, यही हमारी सबसे बड़ी विशेष्टा है, जो दुनिया में किसी देश्टि में नही आप बुलेंगे जी क्यों, आप यूरोप में चले जाएए, यूरोप में लगवग छोटे बड़े कुल मिलाके इस समय है, इक्यावन देश हो गए, पहले तो 22-22 के, जब से यह सोवियर संग तूट गया न, छोटे-छोटे सक्टाइस कुड़ों में, तो वो सब अलग दे प्रवग यूरोप में लगवग इक्यावन बावन देश हो, इन इक्यावन बावन देशों में उत्तर सिदक्षिन पूरफ सिफष्षिम आप करी भी चले जाएए, आपको संस्क्रपी करीभी अलग मिलेगी, हमारे आए यह जो बात मैंने कहीं, सभिता तो एक मिलेगी, संस प्रवग में भारत में, यूरोप में नहींगे, यूरोप में उत्तर सिदक्षिन पूरफ सिफष्षिन जाएए, अगर एकी में उधारन तो ड्रेस, पहनने वाली ड्रेस, जैसे मैंने भारत की महिला का उधारन दिया, कि एके क्राजी की महिलाय, माताय या महिलाय अलग यूरोप में पूरे जग़े आप चले जाएंगे, इसकर्ट एक लिए नहीं तरीके से कहने जाते हैं. चाहे वो प्रांस की कोई महला हो, चाहि हुआ बृतें की हो, चाहि हुआ शूदललर की हो, चाहि हुआ रिमाद की हो. इसी तरह से पुर्षों में अगर आप देखेंगे तो सूट और टाई पूरे यूरोप में सभी देशों में एक ही तरीके से पहने जाती है एक ही तरह का सूट होगा, कोट होगा, पेंट होगा, एक ही तरह की ताई होगी, बांधने के तरीकें भी एक ही होगी रूस में इसी आदमी को आप सूट पियने देखेंगे तो ताही बादने की की जो तरीके हैं गाठ लगाने के फ्रांस में देखेंगे वो भी भी है जर्मादी में जले जाएंगे तो भी जलेका, बृटेन में आजाएंगे तो भी जलेका इन सब देशों की भाशाएं बिल्कुल अलग अलग हैं, बस तर सभी के एक जैसे हैं, अगर यूरोपियन ज़क्तियों को लाइन से खड़ा कर दिया जाए, एक फ्रांसीसी हो, एक जर्मन हो, एक जच हो, एक जच हो, एक इतालियन हो, एक स्वीटिश हो, अगर वो बोले नही होगी, वो लगवद एक जैसा ही होगा, सब तरीके उनके एक जैसे मिलेगे, तो कहने का मुतलब यह है, कि यह जो यूरिटी इन डाइवर्सिटी की बात हम भारतिय संस्कृति में करते हैं, सभीता में करते हैं, यह यूरोप में नहीं की जादी, लोकि वहां सब जगे एक ह सब कड़ते हैं, अलग गलत कुछ पिर ईक बात, एक ओर उधार कि परोड़नी के तांवें जैसे में हैं, जैसे मैं आप वळारनी सब्हों हों, पाउ रोटी मिलेगे आपको खाने के लिए, दबल रोटी मिलेगी खाने के लिए, तो पाउ रोटी बदा देए पली को कच्छ उसमें आपको दूसरे तरह की कोई पाउरोटी खने नहीं मिल सकती है। या और एक उधारंदो जो स्वीट इश हो खाते हैं जिसको योगर्ट कहा जाता है। यूरोप में नौर्ट से साउथ या इस से वेस्ट कहीं भी चले जाए है। योगर्ट एक ही मिलेगा। और उधारंदो आइस्क्रीम जो उनकी स्वीट जिशन सबसे उता है। पूरे उतना रेक्षिन पूरफ पश्चिम यूरोप, अमेरिका, कनाडा कहीं भी चले जाए है। आइस्क्रीम एक ही तरह की होगी। फ्लेवर थोड़े बदल सकते हैं। यूरोप में यह बात कोई नहीं करता है। तो भारत ही एक ऐसा देश है जहां यूरोप में यह बात कोई नहीं करता है। यूरोप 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 यूर चत्रपम कोगा तुरंत आपके ख्याल में आ जाएगा यार यह तो साउट का मंदर है। दक्षन का है। अगर मैं उसका नाम ना दूँ आपको कोई स्लाइड श्रीच दिखा हूं, तिने वो यह को यह मंदिर, यह एक मंदिर, यह मंदिर. चार्जा मंदिर देखते हैं आप पहरें कि ये तो सवाब में जो भी दिखाया हूं दक्षन का है ठीक है और उसी तरह से आप उत्तर के मंदिरों को देखते पुराण बता देखें यह उत्तर का है, तो उत्तर का मंदर और दक्षन के मंदर में आप देखेंगे, डिजाइन में बहुत अंतर है, जमीन आस्मान का अंतर है, यह जो अंतर है, डिजाइन का, यह संस्क्र्थी है, मंदर जो है, वो सब होता है, क्योंकि मंदर सब जबे कॉमन है, चाहे उत्तर हो, तो जो कुछ भी कॉमन होता है समाज में जिनकी में वो सब्धिता के खाते में जाता है और जो कुछ भिन्न होता है वो सब संस्क्रिती के खाते में जाता है ये दो दो खाते भारत में अलग चलते हैं लेकिन बड़ा खाता है वो सब्धिता का है क्योंकि वो सम्में कॉमन है अ जा आप भी शंकर जी की फूजा करते हैं, महीष की फूजा आपने ती दक्षण तो हमारे भारत में जो कुछ भी कौमन हो जाता है वो सप्धिता के अंगों में चला जाता है और जो बिंद रहता है वो संस्कृति के अंगों में आ जाता है मूल विशय यह है जो आज हम समझें अब हम बात करें कि भारत की सप्धिता कुछ एक है हर एक सब्धिता की अपनी कुछ माननिताएं होती है। कोई भी सब्धिता जब दुनिया में हैं जिन पर कोई बहस नहीं होती है। संस्कृती के जो बिंदू और मापगंड हैं बहस उन पर होती है। तो भारत की सब्विता के कुछ निश्चित माप गंड़े हैं, तो बिल्ट होगी, उन पर कभी भी कोई बहस लेंग होती, और बहस होगी तो बेकार की होगी, मुर्खता की होगी, उसमें सिर्फ निकलेगा कुछ लेंगा, बहस जो होती है, तो संस्कृतियों के बिल्ट वाप जादा जयानां चाहता उस पर बहस हो सकती ह beetje इसमें इतनी मुंकी दाल सबस्कृता हो तो का बहस हो सकती है तो सिर्फ याद्व होते हैं इसमे उसमें कहताभी गार्त इससे आगे दिखाई देता है। और जो समाज अपनी सभधिताओं पर बहस करने लगे या अपनी सभधिता पर मानने लगे पश्चन मार्थ तो बहुत नीची कित जाता है। तो भारत सभधिता के इस तरफ गिरा हुआ देश है। आज की तारीफ में ना भी संस्कृती किस तरफ गिरावत आती है। और वो गिरावत लही होती है कि हमने कुछ मानने का जो मानी अपनी सभधिता के लिए उसमें हमने कोई कंप्रमाइस करना शुरू कर दिया। पहस करनी शुरू कर दी या उस पर दूसरों की ओपिनियन जिनका हमारे से कोई लेना देना नहीं है। उनकी सुधाव को भुख्य मानकर अपना जीवन बिताना शुरू कर दिया। वो गिरावत महां से शुरू होती है। तो एक उदार है गुआ को। दुनिया में भारत के लोग सबसे जादा बहस करते हैं अपनी सब्धितातना। जो नहीं गढ़ून चाहिए। बहस होनी चाहिए संस्किते। सब्धितातन नहीं होनी चाहिए। क्योंकि सब्धिता के बिंदू बिलकुल इस्थे रहे हैं। क्योंके, आज भी, हजाह साल पहले भी, दस हजाह साल पहले एक करुन साल पहले 10 करुन साल पहले या तब से लब से भारत करा। अगर बगवान शीरी नारा करें या शीरी क्रश्न की कलतना करें। तो नहीं बदन दे. सब भीता हमेशा 유대 इसलिं सी उससर दहस देए जैसे मैं कलतबब के आपको एक बिंदु दिखारा उदाराणंवर के था और भारत वासियों के मन ने अपनी सब भीता का जो सब्से इस्ठर बिंदु है उन जो है लुक़र करी कमी में आज ही है कि अजुजे कोई गुळू आपके ध्यान जाए कोई एक डिटू के अजिआ को जो करोण pengवार सान्ट से एक ही तरह से चला रहा हुआ उसमें कोई बदला हुए कुछ ध्यान जहें का को जी यह मंदिर नेको जिंडु है। मंदिर के ₲ है जिंडु है। कि बदलता है करवाण सासे olarak ईकर शरथा…. मंदिर के आप से आक में से कहा ना शेडनिये जिंडु है *** अब कोई प्थर का तुपड़ा है…. जिए का जिस character की हो सकती है। लेकिन हमाई लिए वो देवता से भी जादा है, तो ये जो श्रद्धा है, वो सब्धिधा का बिंदु है। मंदिर संस्कीति का, मंदिर बदल सकता है। आज इस टाइम का है, तर दूसरे स्टाइल का हो सकता है। आज आज आपके पास बहुत पैसा है, तो सुनेगा, मंदिर बनाएंगे। कल को पैसा कम हो जाएगा, तो तंक रिफ का बनाएंगे, सीमेंट का बनाएंगे। मंदिर बदल जाएगा। लेकिन श्रद्धा जिससे आपने मंदिर बनाया, वो करूरों साल ऐसे के रखने वाले है। तो एक बिंदू निकला श्रद्धा, ये सब्देशा का बिंदू है। इस पर दहस करी होती है। श्रद्धा है तो है। अब जैसे करी लोग कहते हैं कि हमारी श्रद्धा है कि भ्रणवात राम नहां प्रदा हुए। अब इस पर दहस नहीं हो सकते है। अदालत ये कहें सुप्रिम मोट कहने नहीं जी, यहां दस किलों मुचरदूर प्रदा होते है। यह अयोत्या उसव्समें कि अयोत्या नहीं है। ऐसे बेर्द रोग कहते है很好, यहां पॉस्ताड़ के नहीं है। तो दिधानी होती है। मंदिृ छोटा कर लो, बड़ा करो, जाइडा कर लो, सोने से कर लो, चाकी से कर लो, हीरे जवारा जालो या ऐसे बनालो, लगळी का बनालो मंदिर वर इसका शिंदू है, लेकिन वहमलां का जन्मस्तान है उश्रदह का पृष्णू बात समझती है, हमने माल लिया कि वर्गवाल महावीर यहां पैदा हुए थे यही उनका गाउं है, अब हमारे पास इसका कोई रिकॉर्ड हो, ऐसा कोई और बिंदो ख्याल में आता है आपके, दूसरा कोई बिंदो, जो बदरिता मिल करूर उसाल ऐसे चलता है को thereby हमें बढ़ों का समझापती में जब बूल कर लह गड़ो है तब भी बढ़ों का समझ वैसे ही चला आ है, हम इससे बटकते हैं तो चिल्नाना शुरू कर T 죄ak भीर नगे, यगे हम बढ़ों का समझानी तो हम चिल्नाना शुरू करतें कि सप्र इभर ने, लेकिन बढ़ों का स इस थापना विंदू है, महारथी ये सप्थिता का, जो करोड़ों साल था रहेगा, करोड़ों साल आगे तु रहेगा, दो विंदू हो गए, बोलों का सम्मा ये श्द्धा, की सरफ त्यां का रहा है? राजनीपी राजनीपी इस पर दाउख है विश्वास अ irm परेदे श करेटे विश्वास विश्वास और शृधा बहुत नस्गिथ के हैं लिए हम कहें तो शृध्धा ओप्रिक विश्वास है बहुत नस्गिथ के दौन सब है, जादा अंतर नहीं विश्वास बदनता है जो पर है फर मेंने जैसे काना हमारे दुश्वा ऐसे दीए तो बग्लान गई पत्थर है आप कभी-कभी गाउ में जाते हैं कई बार गाउ आले कि तुम को बागों में पांटाव साथ दिन मेरे गाउ में आके रहे अब आप उस तो बहस नहीं कर सकते अब आप यह कहना चुरू करें सब हो अब आप जी आप ए भाई ठीप सब्सक्राइबे देश में पर राव तो अक्सर गाउ में लोग करते हैं तुमको मालू मैं करेश्व जी अग्रुपमरी को लेके आए तो हमारे गाउ में रुखे यह उत्राव पहला पांख नहीं हुआ था तो मैं मालू पर रुखे मुंद उस पर बहस नहीं की जा सकते, उखना कि वो मालिका है, विश्वास है, ये विश्वास जो है ना पढ़ी चीज होती है, इसी पर से सारी दुनिया बना चाथे है, तो हमारी जो सब्धिता के इस्थापन बिंदू है, वो इश्वर्दा हो गया, विश्वास हो गया, गोनों का स तो दया, प्रेम, करुणा, अहिंसा अस्थे, आपरिंग्रह, धर्म, ये जो सारी श्वर्द हैं ये सब्धिता के इस्थापन बिंदू हो गया और सब्से आखील में आता हूँ, मैं इस सथापन बिंदूओं को बहुत जिन अफिहास किया, अलग-अलग करिके से, और मैं य दे जाने की कोशिश की कि इनमें सबसे पहला इस्थापन बिदू क्या है। सबसे पहले जो सबसे पहले आरा सब्धिता के साथ। सबसे पहले इस्थापन बिदू जिसमें से ये सब विक्सित होते चले रहे। तो वो मुझे बहुत दिन सोचने या विचारने बहस करने के बार, मेरे अपनी गुरु से श्री धरमपा जी उनसे बहुत दिन बहस करने के बार, जो इस आपन विद्दू सबसे पहला है, भारतिय सब्दिता जहां से दुनिया में लिखुल अलग इखाई देती है, वो है पुनर जनम एक ऐसा इस्थापन मिल्दू है, जो भारतिय सब्दिता में ही है और कहीं नहीं है। और पचास साल से लड़े इसराइली लोग कहते हैं कि हमारे जो जो हुआ यही मुपएदा हुए थे यहुदी धर्म के जो आदिस अंसाफ़क माने वो यही हुए थे वो गयते हैं जी पेड़ंपर मुपम्मद ही हुए थे पोई ता इस्ताम सी भी नहीं हुए थे तीनों धर् अगर आप मानते हैं तो अपरिग्रह मानना ही पड़ेगा अगर आप पुलर जनम में ही मानते हैं तो अपरिग्रह छोग सकते हैं यह नहीं हो सकता कि आप पुलर जनम को मानें और अपरिग्रह को ना मानें आप एंजी मैं तो नहीं मानता अपरिग्रह को मैं तो परिग्रह परिग्रह को नहीं बात करूगा तो फिर पुनर जनम दोस्त होने वाला है तो पुनर जनम हमारी सब्विता का मूल जिन्दू है प्रस्थान जिन्दू है और ये सबसे ज्यादा दिनिया में विचार चेंटन के बाद विक्सित हुआ मारत ने पुनर जनम का सिद्धा और ये तो पुना जनम का सिध्धानता और ये नहीं का न सब्विता के इस ठावर जिर्णों को वहस्थ नहीं होतीक är उनकी कि ये अमारे खूण में ऐसे गुछा हुआ है हम इस पर नहीं करते हैं करते हैं कि सबसे कम बहस इसी पर होती है, मानते हैं कि कुमें वरोगों लोग रात दिन लगे नहीं करें, लाख को पर होती है, और उसका उधारण देखना हो तो हर शहर में उतला है, मैं अगर ये वस्त्र छोड़ कर, अग्वा कहीं दो, और मोक्ष की बात करना शुरू कर दो तो इसी नाख कुमें मेरा व्याक्यान करने के लिए जगे नहीं मुलेगा, दस लाख लोग, वीस लाख लोग, पचास लाख लोग, क्योंकि वो उनके चिंदर में सबसे उच्चितम इस्तर पर हैं, तो जो भी उनको पुनद जरू की बात करेगा, मोक्ष की बात करेगा, इ तो पुनर जरू की जवा करने ही पड़े, तो सो रूपर दे के बिलाना पड़े, और लंच और डिनर पेकल्टी देना पड़े, लेकिन अगर कुल पुनर जरू का पार लोग का जीमन सुधारने वाला आ जाए, तो बिना आप किसी को सुचना दिये, बस एक पोस्ट लगा जरू करेंगे, अपना कर केज़रे गारी में डीजल स्ट लडाने गे, सामय ब्रवाद साः करेंगे, लिट खराब करेंगे और आ कर थे, तो पुनर जर्म हमारी मान्विता में सबसे घहराई तक बुक्ना हुआ है, तो अन जरू है, उसी पर रुप करेंगे, तो पुनर जर तो इसलाम की सारी कितावी पढ़ लेजिए, कुरान पढ़ लेजिए, हदीस पढ़ लेजिए, कहीं भी पुनर जनम नहीं है। लेकिन भारत में कुल भी किताव ऐसी नहीं मिलेजी धर्व की जिसमें पुनर जनम ना हो। एक किताव आप ढूंके लिखा दीजिए भारती अतामें शास्त्र के रूप में जिसमें पुनर जनम नहीं हो। तो यहां से हमारी सब्धिता का इस्थापन दूत है हुआ कि हम दुनिया में मानगे हैं कि उनर जिनाफ होता है अब इस पर आप कहोगी कि इसका साइंटिटिव प्रूफ क्या है यह मुल्खता की बार यह जो हम कहते हैं पुर्फ से पवित्र है वो पहंगा वर्ववाद और इसको पूछ लिजए इसलाम वाले को तुमारा कौन साइट पवित्र है? शुक्त्रवाद कि नहीं गाओ अधिन धुनिया में जिसका नहा में जेरुसररम लही से रिसाहियत है और यहूदी निख्रा ॉर और इसो इस से इसलाम निख्रा एक ही गाओं के से निकली बीन सव बिता है लेकिन तीनों के एक यही लिए को पुवित्र नहीं मांगे साइट बट समय श्रीब में आणो दो सुघंडिक सानिवार पन्हें बत्त शुक्रवार dusty, दिर्जाचै कुछ और ज elaboracy दिर्म गर्वेज सखेशें ज़र भूंसी ज़त्यम्य अटे सहा है तुछ नुग होंगा है। सिरक्षा उलne परें जय क्या है। तुम नहीं मानते रविवार पुवित्र है कराक दोल भी सो, मार गाले सो, ये नहीं मानते शुक्रवार पुवित्र है, इनको मार गाले सो, ये नहीं मानते शुक्रवार पुवित्र है, इनको मार गाले सो, ये नहीं मानते शुक्रवार पुवित्र है, इनको मार गाले सो, करो पचास साल से हल नहीं हुआ, अगले पचास साल नहीं होगा, या दोस्तो साल भी नहीं होगा, क्यों पुनर इस्थाफना का बिंदू नहीं है, कोई मजबूर उनके पास, इसलिए जग़े देनी हो पाते हैं, हमारे यहां सभी जग़े आसानी से तरव हो जाते हैं तो कि पुला रिस्तापना का मज़ूर जिंद्रे होते हैं कोई पी बड़े से बड़े जगड़ा हुआ अरे यार क्या लेना देना अगला जगड़े लेना ही कि नहीं है क्या दुष्मनी पालना अगला जिन तुम्हें भी लेना मुझे भी लेना तो यह दुष्मनी फितने दिन रखना खतम करो तो बात नहीं खतम हो जाती है तो जिन सब्धिताओं में इस्थात्ना बिंदू में दूट होता है वहां ग्रष्टी दूसरी होती है जो मैं समझाने चाहते हैं विजन अलग है और जिन सब्धिताओं में इस्थात्ना बिंदू नहीं होते हैं वहां विजन नहीं होते हैं यह जो नहीं आपसे कहां कि हम आपस में खराब से खराब वहेरें जबता सकते हैं, पुनर जनम के नाम पर यह हमारा विजन है दश्टी है, पर उरोप और अमेरिका वाले किसी भी बड़िस भड़ें को लड़ता नहीं सकते, यह उनका विजन है, उनकी दश्टी है, पुरकि करिसे कि कि इस थापना विद्रूु उचित कोई ताकत्र नहीं है। तो अब बात आती है और थोड़ा हम आगे बढ़ते हैं। कि एक सभिता होती है उसके कुछ स्थापना विप्टूु। हम जो कहते हैं न पुनर जहनम है। तो पुन्हे दिनंग हो सकता है, हो सकता हिए, मनुष्य का मिली हो सकता है, गाह देन ने इसमत्री का मिले हो सकता deservesиться, चीपी भी हो जा हो सकता है, आधी भी होना having क्योंकि हमने देखा है कि जोबी चलाचर जगत में यूनिया है मनुष्य को शोर कर बनुष्वेतर योनिया, उनकी संख्या 84 लाग है, इन में से किसी मध्य हम जा सकते, करूं के पलते सिद्धान के अमसार भी तरह होगा, यही है ना, अच्छा करन करेंगे, तो गारंटी है अगले साल, माने अगले जनम की, जो नहीं किया, तो गारंटी नहीं है, गारंटी यह है कि कुछ खाराद जनम मिल जाएगा चीती हो गए, वक्फी हो गए, वक्षर हो गए, मकोडे हो गए, सांफ हो गए, पीरे हो गए, यह ना, वो कभी-कभी बाली देते हैं ना, अगला जनम सांफ का मिले रात हो, ना वह सुना है, जब बहुत गुस्षा आजा जाए किसी को तो अगला जनम तुझे सांफ का मिले, विच्छो का मिले, इस तरह से जों गाविया दे रेते हैं यह एक जूसरे हो, सुना है, मैं भी सुनता हूँ, बच्छत सी इस तरह सुनता हूँ, वक्ष्था है, विजन जाना, विच्छो बन जाना, यह द्रश्टी है, विजन में, अब इस विजन में पर्फेक्शिन जित्मा होगा, सब्धिका उप्धिन उची होगा. तो हमने ये विजन बनाया that मुनजनम है, वो सब्धिका का स्थाफन बिन्दु है उसका विजन ये है कि अग्रा जनम लेना है, चौरा सी लाक योरिया का जनम मिले तो भाई,wo खराब काम मत करो hope गलत काम मत करो। अधर्म की स्थापना मत करो, अधर्म की साथ मत चलो, नहीं तो अधिया दिनम हो सकता है, साथ का में जाए, जो आप सिर्फ दसने का ही काम करें दोस्तों. तो यह एक तरह की ज्रिश्टी है, जिसी को जीवन ज्रिश्टी तेखते हैं,। हम देखते कैसे हैं दुनिया को।rovular को, तो हम दिन्या को ऐसे देखते हैं कि हम मनुषु हैं। मरुश्यों कि हमारी एक सध्विता है जिसको भार्तिय सध्विता हुं पहते हैं उसकी स्थाँपन्य है यहां दिन्म में विश्वास करते हैं और हमारी स्थाँपना है कि दन्म चौरासी लाख युनियों में होता है तो ये 4 workforce इर ॉनिया है चेटी की एक युनिया है इससाब से किजी को मक्ही यारा तो मनशनी मेरा चाहिए और मक्ही भी चाहिए च्याईए कि ने? नई तो जिनको अभी यहा은 आप में मक्ही की यूडी ही खतम कर दो तो मुद् Bunny का करेख भी चाहे? अगले जनन में। कुछ तो बने गई ना मक्षी, ऐसा तो नहीं हो सकता, क्योंकि इस जनम में कुछ मक्षियां तो है ही ना, तमाम तरह का डीडीटी, एक्टोस, अलबा ध्यान, बदा ध्यान, इस पर करके, करके, करके भी मक्षियां है ना, मक्षर है ना, इतना मॉस्विटों कोई जलाते, जल तो यह हमारी जीवंध्रश्की है, जीवंध्रश्की यह है, कि को बोड़ी जानवर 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 हैं, कभी भी पूरा खतम नहीं होता ये बात है जीवन दुश्टी कहीं भी कभी भी कोई भी पूरा खतम नहीं होता है और एक उड़ारा इसे समझा जो जंगल की आप में बहां कहानियां सुनी हैं जंगल को देखा भी होगा जंगल में आप सब जानते हैं सबसे ताकित वर शेर है चोड़ रखा है जंगल में करो उसाल से पर भी चीते हैं लकवगे हैं खरगोश है माने बबबर शेर सब को मार के नहीं खा पाता माने कुछ तो रही जाते हैं ये जीवन दुश्टी है और इस जीवन दुश्टी को हमने पता है किस सिद्धान्त में बादा है हमने ये सिद हिरन है तो उसके साथ खरगोश भी है खरगोश है तो उसके साथ सांप भी है अजगल भी होगा तरफ भी होगा वेसल सब होंगे कोई किसी को खतम नहीं कर पाता ये भारत की जीवन दुश्टी है गंबिर तो नहीं हो ना कहığını अजित अब थोगा आगे अगे मुझा मैंहें हमारी अपनी एक सबप्रिता है सबप्रिता का ईक इस्थापन लिक्तर है उसमें से हमारी जीवंद रॉष्ती है। या हमारे किसी महान यक्ति में दे दिया जीयो और जीने दो तो कि संसलन तो रख रहे हैं या न अगले जनम ठीए रहे हैं ये बांधता है पूरा जीयो और जीने दो ये एक explanation हमारी पूरी civilization की कहानी कह देता है जीयो और जीने दो सब्धिता का बिंदू नहीं है जीयो और जीने दो हमारी जीवन दृष्किल यहां तक आकर अब बात में थोड़ी आइवर्ट करता है। हमारी अपनी सब्धिता, हमारी अपनी जीवन द्रश्टी, हमारी अपनी सथापना। अब जब यूरोप की बात करें। जब हम विदेशी संस्कृती और विदेशी सब्धिता की बात करते हैं, तो उसका मतलग सी जासा यूरोप है। अमेरिका यूरोप का ही हिस्सा है, यह आप सभी जाते हैं। मानते हैं कि नहीं। अमेरिका यूरोप का extension है, अमेरिका अपनी आप में कोई civilization नहीं है, और अमेरिका यूरोप का सबसे नया देश है, 200 साल पुरान, जादा से, यूरोप के सबसे पुरानी देशों में से एक है यूना, जिसकी उमर कम से कम 3,000 साल है, यूना, ग्रीस, ग्रीस सारे 4,000 साल पुरा तो अमेरिका कोई नहीं सब्दिता नहीं है, यूरोप की सब्दिता का ही एक तरह से रूपांतरा है, extension है, तो जब भी मैं बात करूँगा यूरोप, तो आप ध्यान रखना इसमें अमेरिका भी शामिल है, कभी भी, मैं नाम लूँ या नाम लूँ, तो अब हम बात करते है विदेशी सब्दिता क्या है, उनकी स्थापना विंदू क्या है, सीधे से विदेशी सब्दिता भाने यूरोप की सब्दिता का स्थापना विंदू है, उनर जनम नहीं होता, मानते ही नहीं होता, आप अगर Old Testament पढ़ेंगे, तो उसमें विल्कुल साथ लिखा हुआ है, कि किसी भी मनुष्य का पुनर जनम नहीं होता है, वो कभी-कभी कहते हैं, ईसा का हो सकता है, मनुष्य का नहीं होता है, हमारे यहां क्या कहते हैं, सभी का पुनर जनम होता है, मनुष्य हो या ईश्वर, उनके यहां क्या है, पुनर जनम सिर्फ ईश्वर का हो सकता है, होता है न बाद वो फिर जीवित हो गए और अपने शुष्चों को उनों ने ये कहा ये कहा ये कहा उसी को उनोंने 10 commandments के रूप में अपने दर्व का अजार बना दे यही है ना पूरी कहाली है उनकी तो उनकी आप उनर जनम नहीं है हमारे आप उनर जनम है चो कि आप उनर जनम की बात क करते हैं इसलिए प्रकर्ती को संतुनन रखना ही पड़ेदा क्योंकि अगला जनम लेना और लोगो पुनर जनम की बात ही नहीं करते हैं तो उनको क्या लेना देना प्रकर्ती के संतुनन से प्रकर्ती रहे या जाए बहार में रहे या चूले में जाए आग लग जाए ना ल शास्त्र है उसमें इस पश्च लिखा हुआ है कि प्रकर्थी का भोग करो खतम हो जाए तो को जाए उसकी चिंटा गर्मी की पार्थ लेए अब वो चिंटा कर रहे हैं घर्म के आधार को लिए पर्यावरम के आधार को गर्मी बढ़ गई है आइस मिघल रही है पानी बढ़ जाएगा एक मीटर पानी अगर समुख न रधा तो यूरोप के देरी स्देश टूप जाएगे पचास लाग से जादा यूरोप के आधार दी दूप जाएगी ये चिंटा उनको जर्म के आधार पर नहीं हो रहे है चुआ कि द्रश्टी उनकी वैसे है तो उनकी द्रश्ट अगला जनम जो करना इसकर पाप करो जू करो जादा भूक करो पभू करो, छणा से न सु करो जू करना Där फिए उनके यहाँ क्यों की कि अ disappointing कुछ़ जलिये, आपादाप कर पादाए जानिता लोगश कर सक सा न जाल गइ मुद्वी, जाल जाल सवा सौ साथ, एवरे जेज उनकी सवा साल नांते ह। सब तरसी सवा, तो सब कुछ करना होगा, जंदी, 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 क्यों कि 100 परस में सब कुछ करना है, हम क्या करने बिरेजिए? हम तो पहुत जनम है, अगला जनम है, और वह बोलते हैं जल्दी का का, इंटेशेंट का। युरोप पे बिलकूर उल्ड़ा, जो जितनी जल्दी करेगा इतना इंटेशेंट और हमारे याँ जो जितनी जल्दी करेगा वो उतना पूरा मैं नहीं अपने जीर में बहुत आप देखता हूँ गाहों के लोगों के बीच में जाता हूँ साधरन लोग इससे सवाल करते हैं, ग्राजी को आप इसने गलकों करते हैं, आर ये गाहों को आराम से ठिक के बेठों, तुन नुको गहता हूँ यार, 7,30,000 गाहों है, ठीक करना मुझे लगता है, तो मुझे लगता है कि सचना वो मुझे से जादा ही ज़ीदे है, मुझे में यूरोपियन सब्विता के लक्षर बिखाई देते हैं, वो बिक्तुल खरेब आते हैं, उनको गुरुदीर में शुरू करना चाहता हूँ, जब आपकी जीवन दृष्की ऐसी जो है हमारे गोप के लिए कतम होती है, नहीं होती है, नहीं होती है, नहीं होती है, तो हमारी ज़रूरतें दूसरी तरह की होंगी, ठीक है? और ज़रूरतें हमारी अलग तरह की होंगी, तो ज़रूरतों में से निकलने वाली तक्नी की भी अलग तरह की होगी, टेक्नोलोज क्वी भी ट्रिफ्लाजी में और देया है उनकि जरूरत भी में प्रॉटेकर उनकी जरूरतं भूर पास्ट पास्ट बनाली है क्योंकि सिंप में और निरहे कुछ यह नहोंने हौई carnally ई poop रहे छाए जान रहें और उससे आगे जाएंगे, अभी कहते हैं, जितने स्पीड से जाता है, वायू में, यह है, साउंड का जो स्पीड है, हम उससे भी जादा स्पीड के हमाईजा पनेंगे, अभी भी वो शांत नहीं है, वो कहते हैं, वो उससी तर्फ जानेंगे, और उसको कहेंगे, हम विकास कर रहेंगे, हावादी क्या है ? हमाजी तो जरूरती दूसरी है हरो हरो जा...... जाही हो जाही हम स्टास WILL कंच छला, सवु खाह स, जब खाहून हो चाहिए , जब खाने । थे भी खहाई możliे थे है और दीरे थे चला है तो हम पहले गाडी यु नी बनाइंगे इस दोनों का एक ही है पहिया में तो यहां में जरूद्धिन प्रकार्टिक से चलेगी प्रकरती के साथ संतुलन करते हुए आप आगे बढ़ेगे लेकिन अगर आपकी जरूरतें आपने यूरोपीय बना गिया और जीवंद्रश्टी भारत की रही, सभेता का इस्थापन बिंदू भारत का रहा, तो यहीं से खिचली बने भी वोटाला हो जाएगा, जड़बरचाला हो जाएगा, वही आज इस देश न होगा है, सभेता का इस थापन बिंदू हमने बदा है, वो अभी भी वैसे हाविस्ति है, जीवंद्रश्टी हमने बदाए नहीं वह वैसी की वैसी है, लेकिन जरूरतें बदिदे की होगा हैं, और वो बदाए हुई जरूरता को भारतिये जीवंद्रश्टी और सभिता में हम अग्जिस्ट कर यह सब उसी का जर्वन जाना जैसे, अब हम छीट कर ऐसे कहें, कि आज कर हम बहुत परेशान करते हैं, भारत को हैं, बहुत सारे बुजर्ग लोग हैं, जो मुझे अक्सर शिकायप करते हैं, क्या राजी मही संस्कृति आई हैं, मैं बुछ आपक्चों, तो कहते हैं, देखो सब्कौना जापक्च Suppose यु欸, यह सारे बुजर्गों टेसे नहीं सुनता। फिर कलते हैं, जा करства pourrait को फसे रहते हैं, तो समस्या यह क्या हैं, वो गुजर्ग है, जो यह कह रहे हैं, उनकी ग्रश्टी भारत की हैं, फात्ना बिवीं भारत का हैं, जैणुर्ण की ही ब्हारत इस थापना भिन्नों की भारत का है, जरू यतर ये उरोप की होगा। हमारे ही देश में एक प्रूडी जवान कुई है, जिसको सब को जल्दी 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 चेहे। Penis K gray, जानण पैस मैं आपस, फजको जल्दी जल्दी अवी माहिए एक लाइस करें, तो उसीमें हम मारां मारे में लगये अब इस मारां मारें के अपने दर्प जैह है, और फुतर के शेरी जह जेए। तो उस जीवन के एक ही होने के कारणा, सब कुछ जो आपको जल्दी करना है, तो शरीव तो आपका Liberty Energy का स्वर्स है, Unlimited तो नहीं, लेकिन आप उसमें Unlimited काम करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि सौ साल के सब कुछ आपको कर लेना है, भोग लेना है, तो उसमें से पहदा होता है Stress, तनाव, क्योंकि वो होने वाला है, अगर किसी मशीन की छुमता है, दस घंडे काम करें, आप उसे 24 घंडे काम करोगें, तो क्या होगा, मशीन किसे भी के नहीं, स्ट्रेस आएगा के नहीं उसको, फ्रिक्शन बढ़ेगा के नहीं मशीन में, वैसे ही शरीव तो हमारी जर हैं, वो बीवारियां, जिनका कभी हमन्य हिंदुस्तान के शास्त्रों में जिक्र भी नहीं सुना, कि ये भी कोई बीवारी होती है, चरग, शुषुप और बागवट ये तीन महान लोगों के ग्रंद में विष्ले 6-7 साल से कौर रहा हूं, किसी के भी ग्रंद में होता ही नहीं होगा, और आज हिंदुस्तान में चरग, शुषुप बागवट आ जाएं, तो उसको सब कुलेट करना पड़ेगा, और किहना पड़ेगा, यार हम जो जो लिटिया वो गरगड है, अभी हर्ट अटेक हमारी प्राइम पिसीज है, चरग, शुषुप है, जीवन का इस्सा, केंग दुरू, चैंसर, जो मुखी किताबों में कहीं डेफरेंस के मुछ में हलका पुरिका है, आज हमारी जुषुप का सबसे मुखे इस्सा है चैंसर, तो यह कहां से आया, यह वहां से आया, कि जरूरत है हमारी जिदेशी हो गई, बाकी खाते हम द हमारी जिदेशी रहे, तो शरीर इसमें अधिजस्ट कर नहीं पाता, तो उसका यह कुष्पर्याद, और थोड़ा सा वागे पढ़े, हर एक सब्धिता, जिसकी अपनी एक स्थापना दुरू है, इस पश्च, सभी दुन्या में अलग, उस सब्धिता का अपना वातावरन यही है, पर्यावरन यही है, वो भी इस पश्च है, वो दूसरा से में यह खाएगा, जैसे भारत, भारत का अपना वातावरन अपना पर्यावरन, यूरोप से कभी भी मोल नहीं खाएगा, यूरोप का अपना पर्यावरन अपना वातावरन, क्योंकि सब्धिता अलग है, तो सब कुछ अलग होता है। क्योंकि सप्रिता शायर दूर तर अगर मैं आपसे बात करेंगा है तो बातावरण तर प्रियावरण इसे ही निकादगी आगा है। अगर वह राइक्ट्रो लेवल के जाएंगे तो वहां यह देख लेगा। तो बारत का वातावरन पर जावरन भिन्न होगा, यूरोप का लग होगा, क्योंकि दोनों की सपुता लगे, जीव द्रिश्टिया लगे, तो है, अलग है, आप देख लो, भारत का वातावरन है, समसी कोष्ण, समसी कोष्ण को temperature variation में अगर न कहूं, तो 15-16 degree centigrade से लेकर 25 degree centigrade, य तो कितना 30 degree का ही है, temperature के, अब यूरोप का चलो, यूरोप का जो temperature range है, वो minus 40 से plus 40 है, 80 degree बांग करता है, कितना बड़ा range है, यूरोप में कुछ typical देश है, जैसे green land, वहाँ normal temperature minus 40 degree होता है, 40 degree शोने के नीचे, और यूरोप का आखरी हिस्सा है, जो अफ्रीका से जोड़ा होला है, फ्रांस का कुछ हिस्सा, जर्मनी का, वहाँ maximum temperature चाने बड़ी होता है, तो ये उनका बेश है, हमारा 15-19, उनका minus 40 से plus 40, 180 का अंतर अगर बड़ीवाइस के, plus 40 और माइस के, हमारे यां इतना अंतर नहीं तो जिस देश में अंतर temperature का बहुत कम है, वहाँ के लोगों की जीवन शेली है, और जिस देश में temperature का अंतर बहुत जाला है, वहाँ के लोगों की जीवन शेली है, अंतर को होगा? अगर आगर अंतर को ढियां में नहीं रखें और उनकी अंदादूंद मेगान करने लर् reflex का इं. तो उनकी आक इन उसी तरहिती जीवन शेली है, उसी त्रहीती जरूरत हैं। उनको होना बहुत जरूरी ही होगा। बहुत जडरूरी होगी शायद उनको उतना जडरूरी नहीं भी होगा क्योंकि Temperature difference इतना है शायद उनको Leopathy दभाओं की बहुत जडरूरत होगी जो इतने Temperature variateней चरहें और फिरकी श्रक्षित रहां शायद उनको उतनी जडरूरत नहीं भी होगी चायद उनका खानपा लेट रेखा होगा हमारा दूसरे रेखा होगा और सबसे बड़ी बास कि जहाँ minus 40 degree temperature हो पर 6-8 महिने लगाता चले वहाँ जगा सोचो सूरी का प्रखाश होगा क्या अगर सूरी का प्रखाश होता तो minus 40 degree temperature क्यों होता तो इसका माने वहाँ सूरी का प्रखाश नहीं होगा अगर सूरी का प्रखाश नहीं होगा तो कुछ खास तरह के वाईरस और वैक्तिरिया वहाँ होगे जो भारत में नहीं होगे क्योंकि यहाँ सूरी का प्रखाश होगा और जब temperature variation इतना ज़ादा है तो खाने पीने की भी कुछ खास तरे की चीज़ें जो ओंते यहां होती हो हमारे यहां नहीं होगी ऐसी चलेगा ना सबका, सब में अंतर आता जाएगा और जहां तापमान नहीं है, सूरज की धूप नहीं है वहां की खेती भी कुछ हमारे जैसी नहीं होगी या तो खेती भोगी ही नहीं या तो साल में कभी एकाद महीं हो गई तो हो गई वाकी दिन होगी है, क्योंकि खेती अच्छी हो उसके लिए सूरज का तापमान चाहिए तो खेती भी अच्छी नहीं होगी, तो खेती मिट्टी भी अच्छी नहीं होगी, तो खेती मिट्टी भी अच्छी नहीं होगी, तो उसको तोड़ने में मुश्किल आईगी, तो शायद मिट्टी को तोड़ने के लिए उन्हें सो हस्कॉर का ट्रक्टर लेगा, भारत को शाय हमारी जीवन शर्ली हमारी जाहरह जैसी होंगी, उनके जैसी नहीं को सकते हैं। अब अगर हम ये करने के कोशिश करें, हमारी ज़्वन शर्ली उनके जैसी करें, तो क्या होता, होता ला। ना तो आप उनके जैसे हो पाएंगे, ना अपने रह पाएंगे, बीच में लटक जाएंगे, ठिचुली बनकर तो बीच में लटक जाएंगे, वैसे ही हम सब बीच में लटके हुए लोग हैं, रोज की जिंदगी में देखो, रोज की जिंदगी में हम देखो, कि हमारा तो इस दुस्तार में कुछ लाग तो नहीं, वो सूप पहनते हैं, टाई लगाते हैं, ठीपी सूप पहनते हैं, और टाई इपनी टाइट बांते हैं कि गरदन भी ना इन लेगे। यहां माइनस पहते हैं, यहां प्लस 40 है, प्रभी हमारे यहां कुछ बारतवासी है, जो किस तरीके से ड्रेस करते हैं, और बले शान से पक्र से आते बढ़ते हैं, मुझे नन्य हसी आती है कि इससे बड़ा मूर्ख हो जाना, और वो सुपर मूर्ख तब होते हैं, जब शादी जून के महिने में हो तो सुपीरियोरिटी में मुर्ख था, बयंकर मैं जून की गर्मी हमी चल रही है, शादियां हो रही है, जूले आजा गोड़े को बैटे हैं, 33 सूट और शारियो कांगे, जो हमारे इस तरह से भारत के जो टेंपरेचर जोड है, उसी में खास तरह क्या खानपान होगा होगा किने, उनका खास तरह का होगा, तो हमारे खास तरह के खानपान में हमने अपनी चीज़ है, तो हजारो सान से विक्सित परके लाई है, और उनोंने कुछ 200-200 सान से विक्सित परके लाई है, बोनों में अप्पर होगा, लेकिन हम अपना खानपान उन से के खाना ही आश्य है तो holistic अगर आट सबने हम और जा करें ख्याना ही आश्य है यह कंना यह वहां आखर उससे वह चारोटी बनाइगे से सिऴ सेतों नहीं बनाइगे थे नुद उसको सिव गर तौईषिभी तो उसके बाद उससे पाव रोटी बनाएंगे और फिर खाएंगे, शायद वो उसको सूठ करें, हम तो नहीं खा सकते एक दिन भी परमेट में किया हुआ, क्योंकि हमारा टेंप्रोचर वेडियेशन नहीं है। अब अगर हम भारत में रहते हों, तो पाव रोटी और डबल रोटी खाएंगे, जो यूरोपियन टेकनोलोगी से बनी है, तो उसमें गोटाला होने नहीं वाला है। जैसे इतने पुगारेंट से मैं आपको समझाओ, आप पाव रोटी गवन रोटी खाएंगे, तो ये आपको डाइजेस्ट नहीं होगी। तो बड़ी आथ में सरते फस जाएगी। यूरोपियन लोगों को वही डाइजेस्ट होती है, उनकी बड़ी आथ में सरते और फसते नहीं वैटी होगी। आप अगर चाई पॉपी पिरें लगें तो आपका ब्रड़ प्रश्ट बढ़ जाएगा, लेकिन यूरोपियन लोग वही चाई पॉपी पियेंगे, तो उनके लिए वो अउसरी का काम करेंगी। अगर आप बरण चीजें खाने लगें, जादा तीकी, मिर्ची और कदिरी चीजें खाने लगें, तो वो आपका पित्त विवार देगी। लेकिन यूरोपियन लोगों के ये शायद वो पित्त सुधार देगी। तो आप देखिए, हमारा जो तेंपरेचर जो है, वो एक खासतरे का, यूरोप का तेंपरेचर जो दूस के खासतरे का, वो हमारा खान्मा में अलग होगा, रहन सहन अलग होगा, आचार विभार अलग होगा, इसी को हम कहेंगे संस्कृति. अब मैं संस्कृति की definition करना चाहता हूँ, इतनी बड़ी खूमिका देने के बाद, संस्कृति की अगर को definition दे जी हो, तो चार आधार के, पहला आधार आपका आहार, आहार, दूसरा आधार आपका आचार, आचार या विभार जो आप उसको करेंगे, तीसरा आधार आपकी आपके बाद, आधार, आफा, आपको जीवार के ढाएं, तो आधार इतना आधार आपक संस्कृति की आधा är, तो आधार, आधार आधा, आधार, और विचार, आपकर एक खास्त करेंगे, में तनीले वाले हैं, तो आपका विचार कैसा हुआ हो, दूस्टी पर उतने पतानी कब इत्की जुरुषत आपको पर जाएं तो जी ओर जीने दो, यह हमारा विचार और उस विचार के आधार पर हम आचार करेंगे भूर मत परो, पत्री मत परो, यह वेस्ट मत करो, वेस्ट मत करो को हम ये जो अपने आचार को बढ़ी में इनको हम करेंगे संस्कार ये मत करो, ये मत करो, ऐसा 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 मत करो, ये करना है, ये नहीं करना है, ये सब कुछ चला जाएगा संस्कार, तो आप सुनते हैं न बारवात, भारतिय संस्कृति संस्कार तो रहा था है किसंस्कृति का गूलत स्फुर्ण तरchten अचार है और गर चलने की कोशिश करेंगे तो इसमें डूट जाएए तो भार की ये संस्कृति उसके तीन मून आधार, आहर, आचार और विचार, विचार क्या, जियो और जिने जो, ये विचार, आपरेक्रे हैं, हमारे संस्कार आधारित विचार, अहिंसा संस्कार आधारित विचार, अशौच संस्कार आधारित विचार, ये सब उसमें चलता और इसी मेंसे फिर आपकी जीवन और दुनिया बंदी चाहिए। मैं पता नहीं कितना इस पश्ट कर पा रहा हूंगे। विशह सचना बहुत जफिन होता है सभिता और संस्कृतिता। आप को आगे बंदें, समझ में आ रहा है। मज़ा आ रहा है कि निसमझ में आ रहा है सची जब मज़ा आ रहा है। और कुछ ऐसा लग रहा है कि नया सुन रहा है। आज तक आपने शाहिए बहुत लोगों के मूझ से सभिता संस्कृति शब्द सुने हो लेकिन उनका अंतर ना पता हो। तो संस्कृति हमारी तील तब वहाजित हो जाएगी। आचार, मुचार और आहार, अब अगर हम आचार, मुचार और आखार अपने हिसाब से करें, जिमने सभिता को ज्यान पे रखते हुए तब तो हम अपने जिमन को सुरक्षत निरोगी और सवाजोगी और बाखी सब चीज़े ख़ड़े में चाहिए अब हम इसमें देखना ये शुरू करें कि हमानी जिन्दगी की संस्कृति या जो भारत की संस्कृति है इसके ये जो तीन मुख्य पत्पर है यहारा है इसमें कहां कहां हमारा गर्वर भोताला हुआ ह कहां कहां प्याचा हुआ है फिर वो कैसे ठीक हो सकता है तब ये आज की फूरी परुटेशा का कोई सार्था परिणाम नेखिए आप देए हैं आहार में कुछ परिवर्पर लगता है आपको हुआ है टेमपरेचर जो उनके हिसाब से भारत का और बिवर्पर हुआ हुआ है टीन ही ज़न करें से लेकिन कितना पर्सइंत हए ऐसा कुछ अंदाजां लेगा सकते हैं कितना परेचर परिवर्पर अमाइशा में आहार में, मैं ये कहूं 10% की हो गया, 50% हो गया, ऐसा लगता है आपको, सब को, 50% परिवर्दन हो गया, आहार में, नहीं हुआ, कितना, 20, 20, 15 से परसे इस तर शुरू करें, और 20 तक मालना, या पचीस, पचीस तक हो थी, एक साधरन गारिएशन मानके चलें, कि 15 से 25 परसें, जादा जादा 30 परिवर्दन हो गया, इसका मतलब क्या है, मैं ये इसलिए आपके ध्यान बिलाना चाहता हूं, कि अगर ये 15 से 30 परसें का परिवर्दन हम ठीक कर लें, तो हम भारतियता में आ जाएंगे, इस दिशिस, ठी और एक दूसरे प्रश्य में बाज करता हूं, हमारे आचाहर में किता कर लात रहता है? तो 50 प्लस का परिवर्तन विचार में है, 50 प्लस का परिवर्तन आचार में है और 15 से 25 परसेंट आहार में है. इसका मतलब यह हुआ कि भारत का अभी भी बहुत बड़ा हिस्सा भारती आहार ही प्रहन करता है. इसका मतलब यह हुआ कि भारत की आवादी का कविव करीब 25 परिशफ इसका भी देशी आहार ग्रहन करता है. अब देशी आहार का है को आप सब जानते हैं, पीजा है, बर्गर है, हॉन्ड़ ओग है, कोल्ड़ है, टमसी कोला है, कोका कोला है, सॉबडरी है, हाडडरी है, विय जिन्दगी बनाई है भगवाल ने उसके अंदर गिल्टिक निटियल दिया है जिसको आप जीवन सूत्र कहते हैं गोल सूत्र कहते हैं तक्मी की वाशा वे इसको DNA और RNA कहते हैं यह उस तंपरेचर जोट के लिए बनी है जो पंदर से बनी की शिरील से 45 परसेंट वाला है तो 15 से 45 परसेंट का केंपरेचर वाले एरिया में रहने वाला की शारील है वो खास करेका एक तो कैसा होगा? ना जाधा गरब ना जाधा थंदा यह नोगा? इसलिए भारतिय जलवायूँ को सांसीप्रोश्न कहते हैं ना जाधा गरब न जादा ठंडी, तो जलवाईू जैसी है उत गरम करें और या तो इसको बहुत ठंटा करें, तो समस्या पैदा होती है, तो अब आपकी जीवन शरीप है, आपका आहार ऐसा होना चाहिए, जो आपके शरीप को ना तो बहुत जादा गरम कर दें, ना बहुत जादा ठंडा है, अब इसको नाम मेरी बहुत गरम हो जाए, आपको नहीं बता सकते हैं, सबसे ज़्यादा, चाहे बॉपी से भी करिए, बीर, वाइन, इसकी, शराब, जिसको आप एक शक्त में दें, शराब की पहला आहार है, जो आपके शरीप को जरूरत से ज़्यादा गरम कर देता है, औ शरीप करने की अफेश्चा नहीं देता है, तो आपके शरीप को बहुत ज़्यादा गरम करें, ऐसी शराब अगर है, तो ये प्रकर्टी के अंपूर नहीं है, और जो आपकी प्रकर्टी के अंपूर नहीं है, वो आपकी संस्कृती के अंपूर नहीं है, क्योंकि आपकी प और संस्कृति के अलपूर नहीं है तो ना दिया और ये गरंग यासे करता है मैंने कुछ एक्सपरिमेंट कियो एक साध्हरन स्वस्थियत्य को जैसे ही आप्षराप्ति लाती है कोई भी शारप्ति लाती है सिर्क तुमारे आग लगना शुरू होती है अब आपका शरीर तो समसी तोष में ध्यान रखे ना जादा गर्म ना रखे जब आप लगेगी अंदर से शरीर में तो शरीर की सारी प्रतिरक्षा प्रणावी इस आपको शांत करने में लगेगी और तक लगेगी जब तक ये आप शांत नहीं होगी तो प्रतिरक्षा प्रणावी को काम करने के लिए रख्त उन्हंते मुखने चाहिए वो आपका रख्त शरीर का सारे अंगों से भाद कर वहां आएगा जहां आपकी आपको शांत करने का काम चलेगा मने पेट की तरफ सारा रख्त आजाएगा और अगर आपने शराद पी लिए और पेट की तरफ आपका सारा रख्त आज़ेगा इसका मने रख्त जहां जाना चाहिए वहां नहीं होगा प्रेन को चाहिए वहां नहीं है हर्ट को चाहिए वहां नहीं है किति को चाहिए वहाँ नहीं है, जीईवर को चाहिए वहाँ नहीं है, वो सब आगया पेट दूए और ये रहेगा दो भंते, विंटे, तीजामटे, चाऱए, पांच बहंटे, तो दो से 10 विंटे तक आपके शरीक के बागी और ननी गस्त के कमिय से पृपेंगे, और उनम प्रत्रव की था सोब्रस को था सोम्रस और शराब में बहुत बड़ा अंतर है, उसको आप समझ लिए, अंतर क्या है, सोम्रस और शराब, दोनों का अंतर उतना ही है, इसको ध्यान से के लिए, सुम्रस और शराब का अंतर उतना ही है, जितना डाइडा और गाय के घीका है, डाइडा और गाय के घीका अंतर आ आईरवेग में एक आउशलिय रूप है जो आपके शरीर के शांत पित्व को बढ़ाने का काम करता है माले भूख जादा टीक से लगे इसके लिए सोब्रस पान किया जाता है भारत में शराब और सोब्रस में जमीन आसमान का अंतर है शराब क्या करती है कि जो पित्व आपका पहले से शांत उसको भरका देती एक सुलग ना होता एक भरक ना होता है दोनों शर्दत आप समझताएंगे आप कहीं दीरे दीरे सुलग रही है तो खत्रे की संभावना बहुत कम है और भरते लग गई है तो आज पर उसकी बिटेंगें रही जाएगी तो शराब जो है वो पित्व को भरकाती है और सोब्रस पित्व को सुलगाता है तो सुलगा हुआ पित्व ये तो हमें चाहिए भरका हुआ नहीं चाहिए माने शराब नहीं चाहिए चाहिए तो सुमरस चाहिए अब आपको गारंटी देता हूँ आपको जिन्दगी में कभी भी पित्त का रोग नहीं होगा और जो शराब दिया तो कोई गारंटी नहीं है कि कब आपका पिट बढ़के और कब बादा सोमरस बहुत ही संतुलिक है ये कुछ इस तरह की चीज है जैसे आप नीबू का शर्वत पिये और नीबू का शर्वत पिये तो आपको कैसा लगे था और खाली नीबू का रस में चोड़ कर पिये तो कैसा है शर्वत वैसे ही कुछ है नीबू का खाली रस और सोमरस वैसे ही कुछ है जो नीबू की शिकंजी शिकंजी सब को पीने के लिए आयुर्वेर कहेगा नीबू का रस सबको नहीं चलेगा वो कोई बहुत गंबीन बीमारी का वस्तुनियान चीजिए जो शरीर को जरूर से जाल अगर करें उसमें सबसे पहली बस्तुन शराब कुमारे भारतिये संस्कृती का हिस्सा में भी है शराब तो आप गहेंगे कि इतनी शराब अप्पी में लिए लिए कहा से आ है ये यूरोप की नकल की है दो भारतिय से चारसो साड़े चारसो या पामसो साल तक हम भारतवासी यूरोपियन की संगत में फ़ल के या तो उटके गुलाव हो गए तो उटकी नकल करके हमने भी शुरू करते है भारतिय संस्पृती का ये हिस्सा में आगे बढ़ें शराब एक वस्तू भी जो हमारे आहार में फिट नहीं बढ़ती दूसरी बसकु जो आपके श्रीप को जरूरत से जाजा दर्म करें उसमें दूसरे पोइन पर है काफी और चाय शुराब भझाती है फित्तो को काफी और चाय भी पित्तो को भझाता है लेकिन शुराब से फोड़ा कम नीबू के शिखनजी से तो कहीं रिना चाता है तो अब मुझे बार-बार एक्स्पिर्म करने की ज़रत नहीं है, इसलिए अब आपकी सरिस्कृति और बखरती में चाय और कॉफी भी संभ़ नहीं है, आहार के रूप मुझे, और कौन सी गरम चीज़े हैं, जो आपके शरील को ये पिर्मिट से जादा गरम करते हैं, जो रो पुह और वागदा द्रूति और की जादा गरम करते हैं, तो तीसरी चीज़ आप ध्यान रखिए कि आपकी प्रकृती और से जादा मेर्ज मसाले में, लाल मेर्ज हमारी प्रकृती में कहीं भी नहीं है, किसी पूछлан मे मेर्ज को तो गदा कर बहिए है, आपको वालुकि य हमारे यहां नहीं कुछे, हमारे यहां काली में रशे हैं, और लाल में बोजन से निचल जाया है, उसी ऐसे चीजिए आप, जो रोज के जीवद में है, जी, fast food, fast food, fast food, fast food, बीकल सही बात है, जो fermented जादा है, वो गरम बहुत करेगा, और मैं आप से का पाव रोटी है, fast food का मु कोई भी चीज़ आप खाएंगे, तो आपके body temperature को बहुत इज़ीज करने माना, तो यह जो fast food है, fast food में पीजा, बाइगर, hot dog, cold dog, चाओड़ी, यह सब किसा, इसको fast food न कहें, European food क्योंकि fast food तो भारत में भी है, fast food का हमारे यहां जो explanation है, जन्दी फचने वाला गोजन, सबसे अच्छा है खिचुडी, वो बहुत fast food है, भारती आउरुवेद्ध शास्त्री में, fast food की definition है, आसादी से, जन्दी से, पच्छी माला गोजन, उसमें नंबर एक पर खिचुडी है, नंबर एक पर खिचुडी है, और पूरे भारत में खाई जाती है, और दूसरे नंबर पर सौसे जाबा गुस्तुडी है, fast food, तो fast food भारत में भी है, बस आप इसको विवाजन ऐसा करें, European food, पीजा, टिट्ली, पीजा, बर्गर, हॉट्ड़, होल्ड़, चाउड़, और एक छीज है, जो आप बार भार ध्यान नहीं रापारह में बता देता हूँ, शरीर को गर्मी जरूरत से जादा बढ़ताने वाली कौन चीज है आपके भोजन में, वो है मास, आप खुझी खाते नहीं इसलिए आपके ध्यान के नहीं आ रहा है, लेकिन भारत के भोजन में मास जरूरत से जादा बढ़ता जारा है, हमारे सरकार के आखड़े हैं कि भारत के कतल खाने प पूर की नहीं है, तो मास हमारे शरीर में ऐसी ही एक बस्तु है, जो जरूरत से जादा ही दिन्रेट करेगी, क्योंकि मास को पचना उतना ही मुश्किल है, जितना शराब को पचना होगा है, इसलिए भारतिये भोजन में मास अत्तु का निश्रीद रहा है, प्रकरती में भी और हमारी समस्क्राइब, तो आप करेंगे क्या भारत में करोनों साल किसी में मास नहीं खाया, हमारे ध्यान ये रखे, कि आपके शरीद को संतुलंग रतना है, ना जादा गरम, ना जादा ठंडा, ऐसी इस्तिती में कुछ चीज़ें वर्जितें, उसमें शराब है, मास है, सभी में वहां मिलें, जरूर से जादा ठंडा होगे, अब उसको गरम करना है, या तो ठंडा हो जाया, तो हो जाने तो मर जाने तो खतम होगे का हमें, लेकिन अगर उसको बचाना है और जिंदा रखना है, तो कुछ इस्तिती में कहा गया है, कि इस अप्शी का मास या इस खिला दिया जाए, लेकिन अस्वस्थ होने की इस्तिती में, भारत में सामने रूप से ऐसे व्यक्ति मैंने बहुत कम देखिए, अगर एक लाग पेशन को हम देखेंगे, तो मुश्किन से पांस पेशन ऐसे आएंगे, जिनका शरीर जरूर से जारत रखना होता हो, क्योंकि कि यहां जबूर से जारत रखना होने के लिए फुल्जायश नहीं है, पंद्रे डिग्री के लीचे तो आपका टात्मन कभी जाता मुत вас और बहुत फंदर का अजिता होस्था बाएंगे, इस वह बहुत ठंदा हो सकता है। तो वो जब मास खाएं तो कभी-कभी उनके लिए काम आ सकता है लेकिन नाखबूर बर रहने वाला को इस मास खाएं जहां प्रस 45 से लिए आदें तो वो इसके लिए बहुत ही खतरना खाएं तो अब हम इसकी खूची धियान दे रखें शरा, चाए, कॉफी, मास बहुत ज sentiments है, यह सब वर्जित है हमारे आहर में इसलिए भारत में बारबार कहा जड़ता है कि स्वस्त ने नहीं तो सात्मिक आहर लो तामसिक आहर हमारे लिए वर्जित है तो तामसिक आहर में यह सबाता है मास मदिगा, मछ्ली कुछ भी करें कामास कितनी भी करेंगी उसमें खी, खापन, दिल्ची वगएरा ये उसका किस्सा है तो हम आहार के बारे में करें कि आप हमारे आहार में थोड़ी शुदी आएगी तो हम भारतीर बन जाएगे माने जादा गर्दी वाला खाना ना करें भी कहें अब इसे थोड़ा जादा थेंगे आप जादा थेंगा जो शरील एकप खिंडा करतें अब शरील को गर्दी यहादा थेंगे आप एसी क्या चीज है को आप पेज़ें गुश करो लें आइस्क्रीम, cold drinks, यह दो जीद है, या बरफ, बरफ के बने हुए कोई भी पदार, आइस्क्रीम से बने हुए कोई भी पदार, और cold drinks से पदार, यह शभीर को जरूरत से जाजा घंदा ना कर दे, इसलिए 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 भारती आहार में sound drinks और hot drinks दोनों ही प्रतित है, cold drinks औ आहार की शुद्धी अगर हम कर रहे हैं, तो संस्क्रीम हमारी काफी वापस है, मामें भारत में आप रहते हैं, तो भारत के ही भोजन उप्योग करना है, जो हजारों साल से चले हैं, यह हमेरे जीरों में आना कर, अब आप बोले हैं, इसके बारे में मुझे बोलिए की करते हैं, आप अपके घर में जादा दागी के साथ प्रट जाएए, नाना नामी के साथ प्रट जाएए, आपके घर में कोई भी बुजरुगों के साथ प्रट जाएए, जिनकी उम्र आप से जादा है, कम से कम एक में जादा है, वो सब आपको लिस्ट बना देगे, कि क्या चुल चुल तो अगर आपके घरने ज़ादे लादानी यहीं तो नहीं है तो कभी दूबारे ऑसके अभी मुझे विशन पूरा करना इसलिए ठोड़ा आदे बाई जो तो स्रे डिंदू के आते में। आहार हुआ, आहार के बाद अब आजये आचार आचार आपका ऐसा रहे, जो मंद्रे डिग्री से 35 डिग्री के गरिएशन में अग्जिस्ट करें, तो आचार आपका ऐसा है, आचार नो पता है क्या है, पूरी दिन चलिए और जीवन चलिए आपकी, ये आचार में आपकी, मौसम बगलते हैं, उसमें आपका आचरन कैसा होना चाहिए, अभी एक खास करे का मौसम आगया भारिशा, तो उस समय आचरन कैसा होना, बहुत धंडी का मौसम आगया तो आचरन कैसा होना, और बहुत गर्भी का मौसम आगया तो आचरन कैसा होना, तो रितू के आधार पर सबसे मुख्य आधार है रिकु तो रिकु चरिया उसको कहा दिया और दिल सवेरे से शाम तक तो सवेरे से शाम तक और रिकु के आधार पर अगर आप उपने जीवन चलाना शुरू करें तो आप भारती अतावाएं वापस आजाएं अब आप बोलेंगे इसकी वारव में कुछ माहिटी है कि हाँ है छोटी जोटी माहिटी है छोटी जोटी बाते हैं इनको आप ज्यान रखते हैं सबसे बड़ी बात यह है कि आप समसीतोषन जलबाई में रहते हैं तो शरीर भी समसीतोषन रखे सम्सितों हर जगे, हर जगे, सं में रहे शरीज़, आयोवेद में भी ये कहते हैं कि वाद भित्रकाफ तीनों सं में रहे, भारती लोगों के लिए ये अतिन तार्श है, तो शरीप की कोई भी अवस्ताथ सं से ना जाए, माले ज़्यादा सोए नहीं, एक, क्योंकि संपूदे जो अलबी तहकी वेई है, वो दो तरह से तहकी वेई है, एक तो ऐसे लोग जो शरीर श्रम बहुद करते हैं, और एक तो ऐसे लोग जिनका शरीर श्रम कम है, तो जो शरीर श्रम जादा करते हैं, उनके लिए सोना कम से कम आट गईते, और जगना सो लेंते, सोना आट गईत जगना सो रहे हैं शरीर श्रम करने वागों को इस फश्र नियुदेश है भारतिय शास्त्रों में कि जिंदगी का एक तिहाई हिस्सा उनको सोना ही पढ़ेगा शरीर को सम रखे हैं लेकिन जो शरीर श्रम जादा नहीं करते उनके लिए सोने का है छे गंदे और जगना है अठ अगर शरीर श्रम नहीं है आपका तिछे गंदे सोना पर आपके और शरीर श्रम है तो आई है लेकिन कभी-कभी एक छूप दी गई है वो यह कि आपका शरीर जब स्वस्थ मैसूस करें उतनी देर सो लेगा यह तीसरी एक कैटेगरी बढ़ेगा लेकिन यह सभी के लिए न स्वस्थ मैसूस करें तो जब तक आपका शरीर स्वस्थ मैसूस ना करें तब तक सोई और जब स्वस्थ मैसूस करें तो जगें वो वीमारी की स्थिती है तीसरी बढ़े स्वस्थ होने की स्थिती है आठ और श्रम करने वालों को आठ नहीं श्रम करने वालों को छे और वी जालते ये शास्त्रों में एक special category है, अलग से लिखा देगा, बच्चों के, बच्चे होते हैं, एक साल की उमर तक के बच्चों को 18 गंदे सो, तीन साल तक की उमर वालों को सोने गंदे, पांस साल तक की उमर वालों को 14 गंदे, और उससे आगे 7-8 साल के हो जाएं तो 12 गंदे फिर 10 साल के हो जाएं तो 8 से 10 गंदे, जैसे ही वो 12 साल क्रॉस करें तो आगे जो शरीर शर्म वाले हैं उसी category ना है, और 15 साल की उमर का लगका या लगकी माना जाता है, तो वो मनश्रम में की स्थती में हैं, तो फिर वजी शर्म वाला, अगर मानस इक शर्म करता है तो 6 ग कोड़ा आगे, आचा हो, सोना जणनां, अब अगर आगर आगर आप ले सोना जणनां फिक्स किया है तो time fix करना, अगर आपकी 8 गंटे की निज आपको कूरी करनी है, तो रात को कितने बज़े सौना आपके लिए fix करना पड़ेर, 6 गंटे की नीज जागरान भारतिय संस्कृति के प्रतिकूल है तो जादा राग्री जागरान ना करें। लेकिन समय विश्रष पर कोई ऐसी खरिस्किती है जिसमें आप जागरान करना ही पड़े तो वो साल में दो-चार दिन से जागरान ही होना जाए। पर दिन समय विश्रष पर आएं आपके दर में कोई पूचा बहें। महाभारत का पाठियामाली जागरान लामचरितमारस का अखर्य पाठप हो रहा है तो चौवीस बहन देग पूरा परता है। उसमें एक विश्रष परिस्किती है। तो साल में एक दिना पैसा, दो दिन, जादर से जादा पाँच शे दिन, हफ्ते बन का पीडियर है, जो आप इसके हिए रिकास करते हैं, लेकिन रोज का ये नदिन में, तो आप जिना सूचिए, कि विचारे ये लोग की कम्पीटर को बैट्वेंटे, अमरिकी लोग, चिशनकतियां सयनस्कृती के विपृति है, रात सोठे हैं, बने रॉष्म सकता हैं, आपको दान का ये सबसे जादा पर देंनौ कहीं है। तो वसके सोट में आपको बता ओक्तर हैं? झे बनकूल सकता है। और maximum category जो है, वो इनी योगों की हैं जो software में, business process house में और outsourcing के काम में रहे हैं, पत्री और पत्री दोनों है, पत्री 35 साल की है, पत्री 40 साल का है, जस साल शादी हो गई, बच्चे में हो रहे हैं, और वो कहते हैं जी राजी माई, वो धीमे से बोलके कोई ऐसे दावा बताओ क की अपनी पत्री को संतुष्ट कर सके, तो मैं उनको मजाग करता हूं, तो यार तुम्ले पुराने राजा महाजियों की कहनिया नहीं पढ़ी, क्या कहनिया मेरे का इक एक राजा के पास संतुष्ट करता हैं, तो बेट को नहीं करता, तभी वो परेशान हो। उसे, ये एक तो क想तनि प्ली संतुष की करफाले तो तुमारे जिव झीवंचेहरी पर राजा 인दर आया जैना देख़ू हुआ उन्हों परै 你ज़ कहते हैं, इस क्लास में जो shaking वड़का क्यों देख vig Facença, शक्रास क्यों क headquarters है इस्त्रियों और कोश्पोर सबी की इसलिए हूज कि यहां बच्चे जादा लेइनी दूरा है. आपको ऐसा रहता है कि वह बच्चे कर्दा निंद चाहते हैं. बोही नहीं रहे, कर्दा नंद चाहते हैं वह बातलगें. बोही नहीं नहीं. क्योंकि जीवन शरीका यह जो प्रिक्स दूटा हो गया रात को जबना सुगे को सो मत यहां तो बहुत तक्रीप हाँ तो भारतियत आने अगर रात को आप सोते नहीं और दिन में आपको सोना रात से पांच के भी कुछ है रोशिश करिए अगर इसको फर्वे करो इसको फर्व रहें अगर आप इसको बिजय पाना कोई आसान है तो अगर दिवी का कॉनेक्शन कार सके या तो कंट्रोल आपका इतना हो कि हम जब चाहिए तो आप इसको काभू कर सके और आपके बच्चे भी आपको देखकर करें पीवी रखिये तो कंट्रोल रखिये रिमोट पर और अ और उसको कोई रखिये अ किकनेक्शन कार सकी खिए को दुनिया से पिछल जाएंगे ऐसी हो जंदें कोई निया से आगे निकालती हो तो में लें की का कोई जानकर है यूए नहीं की क सुने में आरे तो यह सोने का ज़गने का खाने का अन थोड़ा आजी है आप भारती यह जाना चाह अचात है, इसमें आपको कैसे चलना, कैसे उपना, कैसे बैटना एक दिया कि बारतिय क्ते हिए, यही चीज होके किए क्दे तो आप दोगे लिए हमारे शरीर को कितना चलना चाहिए भारत्य जो जीवन है 15-35 इसमें एक दिल में पांच किलो मीटर चलना परिया हो इस से ज़्यादा कभी नच चलिए नहीं तो आपको बहुत अप्ली कामेवारी नहीं आभी से बता करें दो बहुत लोगों को एगा है हम जञ़ेंगे तो शरीर ज़्यादा स्वस्त्रहएगा वेर्डर कि बात है 5 किलोателей से ज्यादा भारत्य समने चलिए यही तो क्यों चलने से वायु का चर्पोरग पलता है शरुम ऑर वायु इक कसरुत होती है गरम वो सब सिर में उकत्त्रों लिद है क्योंकि गरण वाई तो ओर धो पर धेगी ना तो पाउं से उतना हुझा होती है सिर्में कफ्री होती है और इस दो कब थीह निसे हो सकता है किसी जिसें इसलिए पांच किलो मीकर से जादा क्योंने की कभी भी कोशिक नग करें। हाँ, कोई विशेश परिस्थती है तो दो-तीन साल में एक बार कर सकते। जैसे आपको तीब ध्यात्रा को ही कल रहे हैं। लेकिन तीब ध्यात्रा रोज नहीं होती है। साल में कभी एक बार या दो साल में कभी एक बार। भश्राम करना ही पड़ेगा तभी दुबारा क्रवासनो सुरू करेंगे। और फिर अगर उनको सतत पैदर चलना है तो उसका पूरा विज्यार विक्सिट हुआ है जो क्या खाना है जो उनके वाई को लगातार कंट्रोन करें इसलिए रिश्य मुनियों का खाना आपसे पिल्कुल अलग होता कब दोना, कब उतना, कब पैटना, कितना चलना, कितना नही यह सम और जितना करने मातर से आपको लगने लगे कि मैं आद अस्वस्त हो लिया, वो आपके लिए असम है, तो सम पे रहिए, असम पे मत जाए, और आखरी दिए, आचार हो गया, आपका आधर है, अब विचार, विचार में हमारी जो जीवन दृष्टी है वो ध्यान रख क्योंकि हमें आगे जनन लेना है और यही प्रकर्टी की मदद से हमें जिन्दा लेना है, तो प्रकर्टी करनश्ट हो, ऐसा कोई काम अपने जीवन में मत करें अब प्रकर्टी को नाश करने वाले बहुत सारे काम हैं, जैसे उन्हें से काम इस सिग्रेट पीना, जो सबस्या ड़ान उताधर बंद करना होता है, वहां फिर नाश कोई आप चीटे हैं तो आपका और परोसी का दोजोंगा इन काई नाश करता है, तो सिग्रेट में कीना, जिस सिग्रेट पाकर्टी हमारी संत्वरथ हमने है, और शरी भूरेटOohं कि सिग्रेट भी गर्म्राबी करते है, गुटका भी घुट जर्भी करता, मैंने आपको फूर्चे पर बता, ज्यादा जर्भ नहीं होना चुछे तो बीडी, सिग्रेट, गुटका, पान पराग, मारत यह सब आप लिए करता हैं, बारत यह करता हैं प्रकरती को ना ओ, ना हो, ऐसा कोई दूसरा काम, तो आप देखें को तो है, आपड़ी नो काम है, ज्यससे पानी का इस्तेमार करना है, प्रकरती का नुक्सान नहो इतन çıkar, वह ज़रुर छेज़ारा पानी आपके लिए निपके नहीं उन दिप्योग ना हो, अब जैसे आप इ पानी पहुत चड़ा संधिक कारण बना हुआ। तो दिन में एक पाल्टी पानी से नहाते हैं चो उतना काफी है, एक पाल्टी से कपड़े दोते हैं तो इतना काफी है, लेकिन इसमें लगातार स्तिंटन करते रहें कि और कुछी काम हो सकता है, क्या। जैसे शौबर में नहाना बं करों, तो पानी शचत मुष्ट हुआ, डिटरजेन Unidos से कपड़े धो ना बं करें, तो पानी की और जादा बंकर, क्यों और है नित क्पड़े से सब से जाना पानी बरवाता है, डिटरजन की कपड़े कभी भी भी आप धोते नहीं है उसका जार निकलना परो देना है दस बाईडी में भी धोती के तो तो खोशिश करिए कि डिटरजन कम से कम इस्तेमाल करें जो ऑईल के रूप में आता है वगते वाला कावन जिसमें पानी सबसे कम बचता है इसी तरह से वायू है शुद वायू चाहिए तो शुद वायू के लिए प्रकर्टी का नाश ना होना है मैं आपने आपके हाथ से पेवर्ड ना कते है तो कि पेवर्ड पिर ही है वायू को उठ वंक्रुम कर सकते हैं आपसे घंद सकते तो आपकी तरह से ज्यादा पेवर्ड लगेए और पके चाहिए तो इस तरह का जील आपका आए, तो विजार वहां आजाएगा, आजाएगा, आहर आजाएगा, संस्कृलन आजाएगा, तो संस्किपित आजाएगी, संस्कार आजाएगी, आप भारके ताने को आपसरांगे. ये, ये मेरे आज के इस पूरे आज़ाने का विश्व है, अभी कुछ प्रश्ण हो दो किश्व, वरना ये विश्व बहुत लंबा भी चल सका, आज लोगा है, साड़े ग्यारे से मैंने बोलना शुरू किया, प्रश्व है, आप अगर कहें तो दस मिनट में इस्पेसिफिक आपको लोगाना हिस्ता फिर से बता दू, ये बहुत आवश्य है, आहाँ, जी ये जो कॉंट्रिक्शन है, वो ये समझने की जुर्वत है, कि भारत में आज से सौसान पहले तक, किसी को भी पाँच पुडिक्शन से जादा रोज चलिनी की ज़रूरत से इंपगते हैं, जो भी कुछ होता था उसके आसपास हो जाता था, जैसे, भोज़त नजदीक में ही उपलब दो जाता था, सब कपड़ें, वीपल नजदीक में उपलब दो जाते थे, सब को, लोग पैदल यात्रा करते थे, दो ही का ऐसे, या पो उनको तीर यात्रा पे जाना पुड़े, या पो उनके किसी रिष्टेदार के गदन कोई फांक्शन हो, शादी हो, प्याव हो पर, दो ही इस्तिती हो, रोज कोई भी पचास के दुनी पे जाता था, उस जमाने, साल में कभी एक बार या दो बार, कभी-कभी तो दस साल में एक बार या दो बार चलते हो, जब तीर थ्यात्रा पो जाना होता था, गड़ी भोड़े नहीं, तो ये बात भी कुल सहले है, तो दस्यों साल में कभी एक बार तीर थ्यात्रा पी जाते हो, दस्यों साल, कभी-कभी 15 साल, 20 सा गांट्री तो इसको बहुत हिसाब करते हैं तो एक पधियात्रा जो बी दस साल का उदर रहती है एक की उन्नीस सो आननीस कि दूसरी की उन्नीस सो तीस कि ज्यारे साल के बाद इसलिए शायद बिना दवाके इतने दिन जिन्दा रागे इस देशना आप तो रोज की जिंदगी में पाँच किलो मीजर से ज्यादा चिलना कोई तो आप मानिए कि कोई न कोई असंतुलन पैदा होगा उसमें वायू असंत्रब्लन सबसे जाएधा होगा और वायू असंत्रब्लन से आड़ता भी सबें जिन्हें को Hang इसलिए वोप्रिण भी जयादा प्रोज इस ने आप प्रोज आप देव बैठें सबसे जादा स्ट्रीक के शिकायति एंगी लोगों को रहा है अच्छे गंटे आग नंटे पुर्स इक रहते हैं सम उने रही है तो सम के निया में जोड़िटे से जादा इस सबसे बीकशा है पांच में का ब्रेक भीजिए और आज हेंदे से जादा सोईये मत उसको भी ब्रेक दीजे। पांच क्रोपीटर से जादा चलिये मत इसको भी ब्रेक दीजे। इस तरह के कुछ लिए मत जो शरीट को संपरी प्रखने नो फ़रचता है। यह जो फॉलिसे प्रेशिता है। तो सरकार इसमें कुछ नहीं कर बज़िए। सरकार की तरफ से अगर कुछ हो सोर सिंग जादा है। तो इनकी वह पॉलिसी है। तो सरकार को भी करेगी। लेकिन हम अपने शरीट को स्वस्पार दूस रखना जाते हम ज़रूर कर सकते। यह भी प्रेशिता है। ज Пर चूर के दोड़ घृक को स्वस्पार करने वाम किलके खreeивать 1,000-20,000-40,000-40,000 उनको अगर थोड़ा ओं कि लमकर बात करें तो सब कोईbl हता आ वर को पूछ नहीं के पूछ एक पे 40,000 के किसके तो कुछ? अपने शर्यर को सुख देगे कि अन्हा? यह सब उनकी परिभाशा में चलता जाएगा लेकिन धीमे से पूछें कि यह सुख है कि सुविधाएं यह सुख है या सुविधाएं सुविधाएं लेकिन इसकी पोई गालिक्ती है कि आपके हर सुविधाएं से सुख मिले अजए तो नब्ते हजार के जापन स्थाइट के बैट्स होता है और मीदी नहीं आती चार-चार कंपोज खाते हैं फिर्पी कर्फटे बदलते रहते नहीं आती है मैंने बहुत लोग देखे हैं जिनके घर में इटेरियन मारमल्स के टॉइलेक्स बने हुए हैं लेकिन टॉइलेक्स में दो दो भेंटे बैठना ही कोड़ा, बहारी निया सकती है क्योंकि कॉस्टिपेशन है तो सुविधाव में से सुख मिलता है, ऐसा कभी होता नहीं सुख जो है मन की एक विशेश अवस्था है जो बिना सुविधाव में भी प्राथ हो सकती है जैसे आपको नहीं हुदारे कोई आपनी है, बहुत दुझी है आपने देखा कि ये बहुत दुखी है, इसके दुख दूर करने के लिए आपके पास पोई की छमता है, और आपने उससे काम किया, पोई देख के लिए मुसुखी हो जया, आप उससे ज्यादा सुखी हो जाए। आप दिन भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, तो वो धीवे से कहते हैं, सुख प्राफ्टी के लिए आए। तो वह सुख दिना तो कुछ नहीं की, खाने का समय नहीं की, तो सोने को जगया नहीं, सडप में सोना पड़ता है, गाड़ी में सोना पड़ता है, लेगि वो कहते हैं, ये चार वही ने जो सुख मिला, वो चारीस साथ इंपिदी ने में बुला, क्योंकि आपनी दूसरों को सुख देने का प्रयास किया, तो दूसरे को दिया हुआ पोड़ा सा सुख आपके लिए बड़ा रिदर्ण बनता है, इसमें सुधिधा का कोई इस्थान नहीं है, तो हम कहता था कि चार वन को इस खाने के बाद भी उसको दूसरों नहीं है, और आप जानते हैं कि अनुग्रा की समस्या में ही उसकी मात है, नहीं नहीं है, तो सभी पैसे वाले करण कुछी सुख हो जाते हैं, अगर ऐसी ही, तो सुख का सुविधा का अंदर करना सुख है, हम 40,000 की 50-500,000, 250-500,000, 500-100,000, 500-600,000 की नहीं करके सुविधा कर सकते हैं, लेकिन सुख हें कि और ऐसी इस्टिक की कोई बाद से कर, तो फिर उस्त नहीं कहा राचें, हम उसके अपर की आप परहे विटाएं, तो बारे रेंटे पांटे कांट तो को हैं? पर प्रांचलाग की इंकम आई उसमें से घाई ती लाग किसी इंजेंट की तहां तो आई रख यह इतना सम्द अबेश्मारी करने का बचा तो वही बचा सेवार रही नहीं काई नहीं है कि इससे अच्छा नहीं है कि अगर जिंदगी में नियाव और प्रकंटी और समस्क्रिटी के हिसाब से चलो भले पगार कुछ का मैं यहीं सुखी नहीं की आई ती है क्योंकि मैंने बहुत सार इंदों को देखा बहुत सुखी है उनका कभी भी ब्रट चेक कराओ तो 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 नहीं सुख में तो सुख में थोड़ा बंतर करने हैं सब सीखें भारती है संस्क्रिटी में सुख यह दुनिया में और कहीं कहां ही नहीं आई आप इसमें श्लोग प सुख जाया सर्व असंत दिरामया सर्व बज्राव पच्षन्तु माकर्ष्ट कोई उखी हो यह नहीं सब सुखी हो सब में लोगी हो तो यह ऐसे हजारों सुख्रे हैं तो सुखी होना तो बहुत परण तक तो है भारती संस्कृती का लेकिन सुविधायुत तो होना यह कहीं सुखी किसी श्रॉप में है हम अभी भसे हैं सुखुणाओं में हमने सुख फोलना शुरू किया है जहां नहीं है प्राइलम यह और यह एलाइस होता है देटियों में दुकाम करते हैं उनको देटी साइदवा पुरन प्रेलाइस होता है लेकिन फिर वो ऐसे चक्रना भसे ह आएसे चक्र में कि दाहर मिकलना मुश्कुल होता है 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 मैं दूख जाना है चले खतम करें या कुछ और प्रश्टी जी जाने से भी चर्मि अज़री बढ़ जाती है उसका भी नियम एक स्वस्थ रखती कर वीस दुनेस दुबागा गया नहीं कर्मे की सलह दी गई है इसमें आयुरुवेट का सबसे महत्तों गर्म है बागवच्ट सहेबाती है उसमें ये कहा गया है कि जो स्वस्थ रखती है और मानसिक श्रम करता है मैं आपको ज्यान में रखती करता है उसको 20 मिनट से ज़्यादा विश्राम नहीं करना चाहिए और ये 20 मिनट का क्रेशन पिर आगर उनोंने और डिफ्रेंशियेट किया कि उसको उतना ही डायाम करना चाहिए जितना करने मात्र से उसकी ये जो दोनों चाहिए बगल करते हैं इसमें पसीना आगा पस इतना ही जैसे ही आपकी दोनों बगल में पसीना आया आपको गयायाम रोकते हैं तो बगल में वसीना आके बहलेंग करके देखा है, 20-25 मिन व्यायाम करें यह तो आजाएगा, लेकिन फोई आपने से ऐसे भी हो सकते हो, जिसकों दस मिन नहीं आजाएगा, तो वो दस मिन भी आपके लिए परियादा, फिर वगर का वसीना जैसे ही शुरू हुआ, जाएगा उतना ही आपक उससे ज्यादा करेंगे, तो वही करनी मनिवायू का कुपों पड़ेना और वायू आपके सिर्फो सबसे ज्यादा कुछ प्रभावित करते हैं, तो इसलिए ज्यादा व्यायाम को नहीं करना है, सम में रखना, और अगर आप शरीर श्रम कर रहे हैं, तो आहिर वेक में इस इसमें होता है, तो प्रानयाम करने का निशित हा बिल्कुल, क्रास, प्रानयाम नहीं करना, योग नहीं करना उसको आहर पर घ्यान देना, बस इतना इस ler परशजो का, आहर उसको बैखरना चहिए, जो वायू के प्रकोप experient हमेशा कभ़ना श्र। और वायू के प्रकुप को कम करने वाले आहर में जी सबसे ज्यादा, तेर सबसे ज्यादा. क्योंकि यह वायू को सबसे ज्यादा कर Tren और गी, तो झुशरी इष्युन्म करने वायों को Tren बही सबसे ज्यादा. जी पेडाम, argument रियों कि बचने की रहाए, वापस आने के लिए क्या आप कर सकते हैं? एक होटी चोटी बातें करें, लेकि अगर आप छोटी चोटी बातें अपने जीवत में करें तो इस वेस्टनाइजेशन से बच जाएं जैसे उसमें से एक बात में आपसे कहीं, कि कोशिश करें राप तो जन्दी सो जाएं, आठ जो ज़े सुने जन्दी बात, दूसरी बात, वेस्टनाइजेशन से बचने के लिए शरीर को साम पे रखना, मामे बात पित्तका तीनों आपके संतुलित रहें, तो इसके लिए आठ तो जन्दी उठा, दूसरा नियम है कि जैसे ही उठाएं, तो पानी पीना, क्यों पीना वो ध्यान रखते हैं, सुबह जब सो कर उठते हैं, तो वायू का प्रकोप होता है, सुबह के समय, प्रकर्ती में हमेशा वायू का प्रकोप होता है, सुबह के समय, आप जब भी कि महसूस करेंगे tutदे देजे, Sobeус के समय ही सबसे ज़ावा हमाश चलती है. To Sobeus के समय प्रकाशी में बहायू का प्रकोफ है तो शरीद में भी बहायू का प्रकोफ है, बहायू का प्रकोफ उखते ही आपको प्तिनित ना कर दे इसके लिए पानी पीने का तो सुवे का नियम है फुर्टे ही पानी पीला है कि इतना पीला, तो लट्वर्त तीन घ्लास, प्यास है नहीं है तो भी, पील जर। आपके लिए, मने आप जी सुम्र में हैं, बच्छों के लिए एक लिएस, इंसे देवेड़ लिएस, तो सुबह उतना जिल्दी उतना उतने पानी पीड़े, कम से लग ती लिएस, पानी पीड़े, पानी पीने का नियम है, कि हमेशा सिप करके पीना, कभी भी ऐसे दुख एसी पित होता है जिसमने XCL है और मुह में लार है यह चार है, तो शाव है, पानी जाने अगयों होता है। श्रीर जाता है। आप ज़स्ख दूर है जो हमेशा नीटरल रहे इसलिए लार हमेशा अंध पहुंगे कि आप पानी सित करके पीने का विखानी पानी जितना थो ठ पर दोड़ा करके पिए अमलव से उतना हुचार का मुलाकाफ होता रहेगा जिन्द की भर शरीर संबे रहेगा नहीं विशंता नहीं आएगी माने वोग दिना तो पहला नियम बता है जल्दी सोना जल्दी उतना दूसरा और उतनी पानी पिना पानी सिट करकेए चौथा नियम है यह आपके पहली बता दिया था लेकिन इसको नियम के रूप में मैंने बादा है धंदा पानी नहीं की सकते हैं क्योंकि भारत में तंप्रेचर वर्योशन आप जांचे तो फ्रिज का पानी वरफ का पानी 5 दिगरी से जादा नीचे होता है वरफ दाला हुआ तानी 4 दिगरी था फ्रिज का पानी 4 से 5 दिगरी था इसको कभी नहीं पी तो जारे पिंदा जारे जारे जरे नहीं नहीं तो थंदा पानी नहीं पिला क्योंकि खड़े होके पानी पीने में वही समस्या है, बैट के पानी पीएंगे तो पानी रूपते रूपते नीचे उतरता, खड़े होके पीएंगे तो तुरंत उतर जाता, कैसे मालूम गुरुत्वा करशन के प्रभाव होगे, अभी आप इस के उपर सबसे जादा ग्रेव क्योंकि जैसे ही बैंडिंग होता है बौडी का, तो ग्रेविटी शिफ्ट होता है, तो उसके कारएं ग्रेविटी को रहे होगे उसके लेते हुए जाएगा, और खड़े होके पिएगे, तो अभी ग्रेविटी के साथ जिल्दी से नीचे चलागा, तो लार तुमे ले तो पेट का अमन अमन तकड़ हैगा, तो तक इन खाएगा, इसलिए पानी बैठ के से, ऐसे ही आगे का वोही नियम है भोजन, भोजन धीरे-धीरे खाना, सावकाष, पड़ो, क्योंकि लार जादा उसमें मिलना चाहिए, क्योंकि लार सब्सक्तो पेट में जाना चाहिए, शंदी जंदी नहीं काषेए, फिर उसके आगे का एक भोजन कभी भी खाण वोके में एक खाना, वो भी बैठ के करना, वहाँ भी बैठ के करना घ्रे घ्रे करना, और भोजन में कभी भी दो ऐसी चीजे में खाना जो एक दूसरे के रिप्रीद हो, वाध वाध भी बीश खाना गरम होता है, आइस्क्रीम कुलाते हैं, सब को भारने का चाहिए है, और वो भी इंविटेशन दे के बुलाते हैं, आईए, हमारे यहाँ, खाईए तुम आईए, और वो समस्ते हम पतितियों का स्वागत कर रहे हैं, यह मुरुख का, हाँ, बहुत सारा गरम, बहुत सार खंदा लक्ता है, फिर खड़े खड़े तो बिल्कुल नहीं, आप प्रेट में लेके खाएं, लेकिन वहाँ बढ़ी खाते हैं, खड़े ख़ए, भुफे सिस्कप, भुफे रसिस्कप, वो एक ही है, जानवरों के लिए खड़े ख़़े खाना दुरेशन दुरेशन दुरे और खाने के बाद, आपके पेन की अगनी, सम मात्रा में रखें, इसके लिया है, बोला है कि मिशेश आसन करिए, जिसका नाम है बजिरासन, यही एक आसन है, जो कोई भी करें तो मैं खानी डारें के लिखता हूँ, आप योग करें, प्राणायाम करें, न करें, वापिल करे और शाम अगर वजिरासन करें, तो बाकी कुछ भी करें, इमीदे दुष्टाना बाद, इमीदे, रात्री गोदर में थोरे देल बाद भी किया ना, तो चलता है, लेकि तुटर को तुटर रख, खाते ही आप पाँ मिनेट से दस मिनेट वजिरासना रखें, और इसके बाद आखरी लियम है, कि दुटर का भोजन है, तो थोड़े विश्रानती है, रात का भोजन है, तो दो गंते पाद विश्रानती जब लें, तो सिर्को उस्तिशांगा रखें, जहां इलेक्ट्रो गैगनेटिक फिल्ड मेली महत है, आप जाने प्रत्वी का अपना गुरुद्व अपना प्रत्वी का 9 वर साउट, मैक्सिमम है, तो 9 साउट छोड़ेगें, इस सबसे अच्छा माना है, तो मेरे मेली, बारगवेटर विशी ने साथ 30 000 साल को लेगे नियम लिखें, ऐसे साथ हजार नियम लिखें हो हमोने तो मैने उसमें से 10 मारे लिता है, मेरा उनका प्र तो इतने करने मात्र से शरीर संतिमे प्रहुत हैं और अगर शरीर संतिम उख़ा तो भीमत का सबसे बड़ा स्विए हुए और कभी बीमार पढ़ जाएं तो बात बट बोलते हैं कि किसी को भी बीमारी आती हैं तो घर के बाहर जाने की ज़रूरती नहीं है सारी और अउशडी और इलाज घर में ही हैं गंभी उसे घब्दी पर जैसे आप पहिंगे जी बता हीं दो चार बताता हैं बहुत खाब बीमारी है डाइडिकीस आजकर लोगों को फूब दोड़े इसका सबसे अच्छा इलाज घर में है मैंती का ताना मैंती राणा ताना मैंती क्योंगी आप ना इसको पानी मेटाओं की जर आपको सबेरे तक नरब हो जाएगी उसको चपा के खाएगे पीछे से पानी की मात्ता कितनी सामने रूप से अगर जाएगे जीज है सामने मादे ज्यादा बढ़ी हुई कि एक चंबच मैंती राणा इक जिलास पाले परड़ाओं के जादा बढ़ी कोई है तो दो चंबच मैंती राणा और इक जिलास पाले परड़ाओं रोजकरी चार महिने के बाद रिजल्ट पूर रज़र्ट प्रिखें के आपको खुत आश्वर होगा इसे दर्ग होता जोड होते हैं, चंदिवां को बुत्य एकामा और कंभा ये सब दुखता है आपको, उसमें भी यही मंतिदाना देनी है, बहुत अच्छा है, माता और बहनों को अकसर करभाशे के जितने भी रोग है, किसी को मास एक समय से नहीं आता, आता है, तो प्रिभी मन चिक्चो हो जाता है, गुस्सा होता ता उस समय एक बहुत कंभी विमारी है, माताओं के शरीव में आती है, जिसको यूपस दिस्प्लेसमेंट क्याते है, दर्भाशे अपने इस्थान से किसके जाना, ये तब ही होता है, जहाँ सिजेरियम गाते, इसकी भी यही दर्वा होता है, आधे सिर्में होता है, जिसको पूरे सिर्में होता है, सुबह उठते ही दर्व होता है, दायों की जितनी भीमारी है, जिसको गात की भीमारी आता है, और कफ, कफ की जितनी भीमारी है, कफ की भीमारी समस्था है, शरीम होता हो दिया है, फुल्फुल हो दिया है, ज सब्सक्राइब करें दूसरी बात में दाना है कि अपको ऐसी एक है चूना चूना चूने की जितनी भी बहुत है अदुट मैंने इस चूने से इतने सारे लोगों में देखा है प्रयोग करके बहुती अक्सिलेंट रिज़र कि दुनीया प्रत होगा है जिसका कोई लाज नी में मेंटल प्रिकारदनेमेंस, मेंटल इसमात मिलिए आजमी में दान दाने है लगनि ये जिए घ्लाष चूने में है जिसके बच्च्यों मती मन्द़ हैं अक्ष्यों को रखता है कि मती मंदुखा है, वो सत्वा चुने के हैं, जहीं में दालते हैं, मठ्खे में मिलाते हैं, ताग में मिलाते हैं, गन्ने के रस्प में मिलाते हैं, संतुरे के रस्प मिलाते हैं, वसंवी के रस्प मिलाते हैं, किसी भी तरस चुना के हैं, कुछ भी तो पानी में मिला कर तो भाहीँ मातरा एक ग्राम चूना है एक दिन गए एक ग्राम से गज़ादा जो उक्छे हैं ज haven सब्कर्सक्षाझः में और एक गिलास पानी एक गिलास रस एक गिलास नंखः दोजशुख गछवं मुला सब ने मिला सकते ह। सब बच्चों की अख्रिद दगा कि एक साल में इतने अफ्सीलरी दिज़ाइब आते हैं कि आप वरा मुझे मती मंदता हूँ, अब शरीर मंदता उल्टा बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनका दिमाग तो अच्छा है लेकिन शरीर अच्छा मुझे इपतम बारिख पिच्ली दिबले लंभा अच्छा ही परती है अचछाही हिते हैं उनकर piece चूना सिरीर के सब्रत है सब्तित करनके पार की मती मंदता की नश्ता च्छाम देख रुटने के दर्ल मीं गर्ले में कंदेख के दर्ल каз ठुट कराब से खरागर है जिसमें पूरा शुरी जखर जाया, अखर जाया, और इस तर से पंटी लेरा भी मुस्किल हो, वो लास्ट स्टेज का तरुमेटिक अंत्राइटिस हो, उसको भी खतम किरने की ताकस इस चूने है, चूने को है, चूना लगाईए मत, चूना ख्याईए, चूना ख्याईए, अगुषाə लेसरी इसुना, पूछी नमटू आगें अगें, तो कस्मेल दान granddaughter亲 चूना आगाती है, चूना ख्याईए, चूना ख्या लेकिशा, चूना खिर भी अगुषाए, अगर दात कमजोर हैं तो चूना काये तास में जोगा, आपको दिखना कम हो गया है चूना काये रोशी बढ़ जाती है, अगर शरीक की हट्टियों में कहीं भी दर्द है, चूना काये दर्द खता होगा, हट्टी तूट गए है, हॉस्पिटल में गए हैं, आपको उन्होंने पंदिया या प्लास्ट रे चढ़ा दिया, तो तूटी हुए हट्टी को धोड़ने की ताकत आगर रहें, चूने में हैं, चूना काये, अगुत है आपको के लिए बादा है, चूना काये सांग जबना पन पन जबना है, तो उसको थोड़ा कम करके लिए, एक ग्राम से ज़ लोट खाईए लेकिन एक ऐगो अगोड है। ऐसे आपके घर में बहुत सारी चीज़ और अध्मूड हे। लाट जह नहीं करूदू हैं। जिसको भी आप तकलीट मानते हैं कफ की फिल्बे तकलीट हैं डालची निच ने ही तकलीट है तो कभी भी आपको सर्दी, जुकाम, उखार, राइरन थीवर, हट्टील थीवर होने का कोई चांस है क्योंकि बोडी का रजिस्टन्स जिसको प्रतिकारक शुक्ति कोते सबसे जादा गवाने की ताक्यत है काली बुच्छी है ऐसे ही आप अगर और मसाले में पूछना चाहें तो हंदी, एंटी वायर, एंटी वक्तेर, एंटी एंटी नेटी नेटी एंटी पंड़, पांच जो एक साथ हंदी दरबूर इस्तवाय करें हंदी दा भी गवले के एंटी एक्सपेरिमेंट भूआ है, बहुत अच्छी नेटी वायर, गवले का पंच, ट्रेक का पंच, आस्योप का पंच, अच्छी नेटी पंच, अगर ब्रेट प्रेशर बढ़ गया है, तो नमक के पानी से इस्मान करें अब ब्रेशर था हो गया है, तो नमक का पानी पीजी, बीपी बढ़ा हुआ है, तो बाइटी में नमक बो लिए, जो पानी है ना इस्मान करें, और उससे इस्मान करें, और शरीर को पोचना ने, दस मिन ऐसे ही सूप जाने देना कप्ड़ करें, आट-दस दिन में ही बोच करने की भी जूरवत नहीं पाती, हफते में दो गिन भी किया, तो गीपी पीट कर देता, और जो गीपी लो हो जया है, तो नमक है, दाल चीनी है, हल्बी है, काली बेर्च है, मेंती का दाना है, ये सब अध्यूप है, एक से अध्यूप है, इलाइची है, पित्त के अध्यूप है, जीरा, कितना भी देस बत्ती हो, खट्टी रखा राती हो, व्यस्पाइटिस होता हो, जीरे का पानी पीना शुरू कर दीगे, इच्छे साब दिन में ही कत्व कर दीगे, बोईल कर दीगे, तो ये हुआ मसाले का है, ऐसी सबजी है, सबजी, सबजी में बहु ब्रेन हमनी दोजाना, कभी भी पहलाइस दोजाना, ये सभी दोखों में दूदी सबसे अच्छी है, कोलस्ट्रोल तो कम करेगी, क्योंकि कोलस्ट्रोल की वायू की प्राप्लम, कोलस्ट्रोल बढ़ना एक तरह से ब्लड में ऑब्स्रक्शन पैदा करना, वायू जितने क्योंकि है, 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 क कि रेगा रस लनाते हैं इसी तरह से सब्जिवा में इत्रहुत अच्छी सब्जिव मैन करता है मैन.. मैन.. बहुत है आपके पस बिंडी इस पारख है पारख है पारख अगुषण के जुदिने भी रोग है प्रक्त की खरावी थे, सब पालक से ठीक होगी है, और पालक जैसा एक होता है बथुआ, बथुआ लिया है, यह तो सुपरमुस, इतना अज़ुद है, प्रक्त के इतुशन में, मिरेकुलिस रिजर्ट करता बथुआ, और बहुत सस्ता है, हासानी से बिंदेते हैं, एक चॉल आए है, और बथुआ है थे पालक, खुन बढ़ाना हो, शरील में ऐसा लगटा है कि खुन कम हो गया है, तो सबसे अच्छा फ़ल अना, जार्यम का रस पीजिये खुन बहुत बेजी से बढ़़ेगा, पालक का सूप पीजिये खुन बहुत अच्छा से बढ़़ेगा, बथ चार पत्ते होते हैं उसमें नहीं चौना यह लगए चौना इस बढ़ा और एक छोटा आजा उस्तर बारिश नहीं बहुत अध्यां था तो जिद्रेंगी पत्ते की सब्जियां थे बहुत अच्छा है इमोत लोगे सब्द्ध करने तो सब्जियां है आपके में भी बहुत और आपके में अच्छा सवाल किया है कि सब्जियां आजकर की सब्जियां परिश्टी साइट से पकाई हुई मिल्पी है उसका बिशपरिणाम शरीव पर होता है लेकिंगे इस बुशपरिणाम से बचने के लिए आप एक फोटा उपाय कर सकते हैं कि कोई की सब्जी को गा पारि में आपको गाउन है कि ये पसकी साइट से है तो आप उसके थोड़ी देल के लिए पोटेशियम परमेगनेट के सुली फर्मेट आटेजिया पूरा खतम नहीं होगा लेकिन 60-70 परसेंट जो पेस्की साइड है उसके ऊपर की सर्फेस्ट पोटेश्परमेगने उतने क अंदर आगया है वो नहीं निदे तो वो 30% कि तुम बिना रसाइन की बिना पिस्की साइट की लाओ हम तुमको जादा भाव देंके खरीदें 10 ता जादा देंगे तंदा वो करके लाएगा उसको फ़रा आप गारिंटी देंगे कि पूरा खरी देंगे तो करके लाएगा औ और कम्यूटी फार्मिंग करें कब से कम महिश्वणी समाज के लोग एक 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 खेत खरीने सम बिल्के कोई बड़ा फार्म बनाए उसमें जितनी सब्जी होगी महिश्वणी समाज को शुद्द खाई सब्सक्ता बचे तुकिसी तूसरे समाज को जाएगा कुस्त कि देखा है तो को उसके सप्जी तो कि दिल्क्राइशन इन जो सब्चे करें कि दूसरे कि दूसरे उसका ने जो सीवेटर से वोगिरोद कर रहे हैं और ने आको मृटिनैशनल किसी भी देपार्में के सब्ची नहीं कहने सवाए तुसली बहरा है कि ध्याल का उसमें जो लोग घर घर जाके कर रहे हैं हर दोर जाके बोल रहे हैं हम आपको बजार सिक्टमरेट में सब्जी घर लागे देगे हैं हाँ क्यों कि उसकी क्वालिटी नहीं है ना जैसे मैं आपको धारण को जो ओरीजिनल आख है वो इतना बड़ी पत्ते का है उनकिया इतनी बड़ी पत्के का मुलेगा वो जनेटिकली मॉडिफाइए और जीयम सीट्स का गोरीटी ताकत नहीं है शरीर के इसकी उनकी सब्जी बिल्कुल मत्ता है रहतर से सब्जी लाइए उनसे एक्रिवेंट कर लीजिए हमने कहीं करें किया उनको आप दोरों कि दस त अगर इंजेक्शन दे लिए उसमें तो बहुत ही खराब है तो ऐसी इसकती में आप लॉपी को टै कर सकते हैं जज कर सकते हैं कि इसमें इंजेक्शन है यदिश्टी मैं आपको हाथ का वो बताता हूँ लॉपी को जैसे ही खरीकर तो तुरंक उसमें आपका जो नाखुने इसको दबा करें अगर यह आसानी से गया तो उसमें कोई इंजेक्शन नहीं लगा है हाँ और अगर यह जा नहीं रहा है उसकी सर्फेस आपको ऐसा रखती हो गई है तो हंट्रेट वर्सन इसमें इंजेक्शन दिया है तो वापस करें हाथ करके ही आप इसका कर सकते हैं और अप्सित्र करत Tuke Sun बुल्गुल तो मेरा यह करन आ है कि आप थोड़ अपनीमिक ने तेरा आओ जया धना और अब कंगाविन इसमें लिता हूँ का इसको खरिए छल गाहिन ने कि और DR. इसको अगर ड़िकरी कारां लिए Delhi मैं पारभाउस आप बना सकते हैं तो गौशाद अभी बन सकते हैं। मारिश्वली समाज में थोड़ा थोड़ा पंदिकर्था रहा है। तो अगर आप सब कर सकते हैं तो यह भी हो सकता है। और पार्म चलाने के लिए आपको बहुत सारे कारीकर मिल जाएंगे। आपके लिए काम करने हैं। तो ऐसी जीवन शहली अब कहीं जाएंगे। मुपई के आजपास में आप सखिए कई ग्रुप्स ऐसे बन गाया हैं जो अपने खाने की सब की वहां बादार से नहीं लाते। तो गाउन हैं। किसानों से अग्रीमेंट किया हुआ, महां से लाते। अपनी ज़ादी गाउं के किसानों से लाते हैं। अपना गयों किसानों से लाते हैं। यह आप भी कर सकते। और नाखुर के आसपाद ऐसे बहुत खेत हैं। अगर मेरा यहसा मानना कि multinational contracting farming के लिए खेत रे सकती हैं। तो आप तो भी रे सकती हैं। सरकार में आपको उपनी छूप दे रखिए। आप भी किसी किसान से अग्रीमेंट करिए को उसको ले जाए। और उसको शल्क लगाईए कि तुमको हर साल का एक एक एकर का पचासदा रहम देगें। या पच्छी सदा देगें। जिसमें शेख खत से ही करना है। वो करेगा, खुशी से करेगा। जो विदेशी होते हैं। यह करना तो आपके यह भी करेगा। तो इस तरह कि जीवन शाहिनी में हम आते जाएं तो भारती अता पड़ेगी और आप सुरक्षित होना होगी है। निरोगी है। यह मेरा सुपा। और आप निरोगी हैं सुखी हैं तभी। तो बहला कुछ छोपी से जानकारी थी आप निरोगी जानकारी जीवन में काम लाएं। और इससे आप खोले बहुतर हो तो मेरे आनी किसार सकता है। और इस बाट में आगे बढ़ें तो और बिसार की। तो अगे इसमें आपने पूर नहीं कराना जीए। आपके लिए हैं जितना इसक बनता है ख़बिय बनता तम इससे पाउरोटी बनता है। दूसरा है इट्ली। इट्ली के फर्में वर्मिंटेशन के लिए चावो का पाउदर है। उसमें उरकी दाल का पाउदर मिला है। और वो ज्यादा से ज्यादा बारे धंटे में ईस्क बनता है और उसको आप काम मिलाएं तो एक 6-7 दिन का फर्मेंटे गए एक बारे धंटे का है दोलों में अंकर दोसा में भी वही है तो इसलिए नहीं है कि यहाद पानी करते हैं जोलो कि दोलों कि अलए हुश 60 kWh 10-kar 5 1 zu 800 kWh 50 kWh 40 2 zu 700 kHz पहलनसे की मनबट है अज्यादा जुद जानकली है शास्त्रों में, वो बिना मुट होएगी la इसमें उनको सबसे रादा नुक्सान है, घुबर के से जितना नफसान हैं। उससे राला उनकी लाज जुखी जा रहे हैं। उससे बाला नफसान ए! तो यह धुबर के खनऐ कि खनवाले, मामा खनवालो जाये हैं। अगर आगर हम समझाएं कि इसको थुखो बनेí… तो तो वह कहते है! लाग हम इमकों। तो अच्छा है ना। दोनुन ही बाते हो जाएंगे। जगर जगर हमारी दीवा घराब हो जो से बच जाएंगे। और अपना उनका शरीव जिस बेस्तिनु बारे महीं के सर्दी रहती है। उनका प्रदिकार शक्ति का वह उसका मतलब यह है। तो आप सीधे से थोरे दिन चुना खा लेगे तीन महीरे देए आपको हमेशा के लिए सर्वी की सौंस्या करें या तीन महीरे आवला खा लेगे तो भी सर्वी की सौंस्या हमेशा के लिए पता और प्रिजर्ड देखिए भी बनेकर से भी सिंक चेनी पास है, तो पानिे काड़ में और July मेर मैं, नब ही पूरिता है। किते पादी हैं के सीमेल स्वा के धिर क्या कि और फेसे, तो पानि पान पानिनत्टम कने हमें अर ळिलेगर तो घुलिका में डेनके खाएं तो और भी अच्छा है। बिलेगर अगर थोला सिप्री में दानके का सिर्का दूसर का सिर्का नहीं तो अचार में जबूर दर्वाईए है अचार के मुझ में भी खाईए तो भी बहुत अच्छा क्योंकि शरीप को बहुत आरशिक माइप्रोन इंग्रेंस की सप्लाई करता जिनी है बहुत आरशिक शरीप का दूसरा है संदर चिकित्सा संदर चिकित्सा का हमतर क्या है स्वदेशी चिकित्सा मैं रसोई घर में जोभी मसाले हैं उनसे होने वादी चिकित्सा संदर चिकित्सा मैं इस्किन की जितनी डिसीज है सोराइसे, इशियोसे, एक्जीमा, विंपॉल्स, एक्ने, डार्क सर्किल ये सब इस्किन की तो इस्किन की जितनी जितनी जोग है उनकी चिकित्सा संदर चिकित्सा तीसरी है गों मुत्र चिकित्सा गाय के परिषाब से मूत्र से आप गुन-गुन सी जिमानिया कीद कर सकते हैं बिना किसी टैक्स के, बिना किसी खॉस्ट के, जंसर तक भी चुट है चौती एक फुस्टक है, आपके दॉक्तर स्वयन बने, माने स्वयन चिपिटसा मैंने जो कुछ सिखाया तो उसी पिशाब में जाने को लिए, कि आप अपनी चिपिटसा स्वयन करें तिरे के अहिंसर चिपिटसा, स्वावलंबी और अहिंसर माने किसी भी जीद को माने दिना, किसी के अठ्या किये दिना, आप अपने सारे treatment कैसे कर से कोई भी तबा बनाने में किसी जीद के अठ्या ना हो, वो ठीक निप कैसे कर तिरेक आखरी पुस्टेश बनाई हैं, उस सबसे महत्तुबून है, गंबी ब्रोगों की चिपिटसा इसे 48 गंबी ब्रोगों हैं, जिनमें म्रत्यों की संभागना बहुत होती है, इन सबकी चिपिटसा आप कैसे करें, अपने रसोई से, गाय के मुक्तर से, रसोई के आउशदियों से, वो गंबी ब्रोगों की चिपिटसा, ऐसी 6 साथ किताने हैं, बाहरें एक स्टॉल हैं, उ आपको कॉपी करने कर आएं, हमने ये लिखावें बना ही 6 साथ साल के रिसर्च से, लेकिन हमारा कोई कॉपी रहें, आपको अच्छी लगे, आप अपनी नाम से च्पर, अपनी संस्था के नाम से च्पर, और गली-गली बाती हैं, तो हमारा उद्देश है कि भारतियता आउन से सुनना चाहें, तो एक CD बनाई रदी लिखें, जटको तीन घंटे की, वो आप ले सकते हैं, भारत और ये नाम, दूसरा, मैंने जो बोला, चिटित साथा और ये कई-कई बाते, इनकी 40 घंटे की एक audio CD लिए, MP3 format, वो भी हो, और भी 24 विखेंपर, VTO और audio CD, वो आ पूर भारत पर अभियान चलाते हैं, तो किसी से donation नहीं थे, तो फिर यो कैसे चाहिता है, ये अभियान चलाने चलाने के लिए हम खाधी बनाते हैं, जैसे गांगी भी खाधी बनाते हैं, और बेचते हैं, खाधी लिख्री से जो पैसा आता था, उससे आजयादी लाओ तो हमारे कारेकर्ताओं कि बनाइबू तुछ खाडी भी आई है बाहर है आप अगर भोड़ा भी खरीजिए तो हमें मदब देनेजेंहें तो आप खाडी खरीद है वो मेरी आपसे अपील है ताकि हमको फानस देजाएं और पुस्तर और सीडी खरीद है वो आपकी आवश्यक्ता है, ताकि आप उसको दूसरों में बिल मुद कर सके हैं। तो थोड़ा मेरी मदद हो थोड़ा आपकी मददो इस देव तरीपे से हम ये जूसरे के सहीओ की बनके आपके बहें। यह जा मेल की आपका पुलगा पाइस के सहीओ के। जिनने हमारे आठिक से स्युकाइर किया अम आपार प्रगर करते हैं असिसी जिस्पोगी का जिनके सहयोग के आज यह कारेंदर्म संबन में हुआ अम आवारी हैं आठेगारती मारित ही मात अबा की सांबाव कराजी के जिनकी करशा में ये कफ सभा कर्शा में पुक्रत पकर आया हम आबाली हैं आप सब लोगों के तो यहां कर आखार काईपल की सुभा बड़ा है नहीं बाद काई है यहां थे टोड़ा किता रखाई है पजी है पाझिस पर लेका आखार जिसके आपको रहिए उलए है। लेक वनड़ेर कया वह शतर ब्दाश है। किसे कॉरते हैं? तो इटो एक सब्सक्राइन करते हैं good अभल जाए तर्हूं भीकषा एक झाले है यहें जाद लागी से यहे जादा आखे लागी कि अधतर रॉस्ट झाल झाल